तो आज हम जो chapter खत्म करने वाले हैं वो data handling है और तुमारे exam सामने आ गए है इसलिए आप जल्दी जल्दी हम chapter सारे complete करेंगे तो इस chapter में जो content है वो तुम्हें आपर देख सकते हो यह सारे topics हैं और इस चीज को मैं description में भी टाल दूँगा ताकि अगर तुम्हें कभी revise करना हो तो तुम कर सकते हो आराम से शुरू करते हैं introduction से introduction data handling क्या होता है तो data क्या होता है तुम्हें पता है कि किसी भी चीज को किसी भी तरह के raw facts or figures को हम data कहते हैं यह basic definition है अब data किसे कहते हैं किसी भी information तुम कुछ भी लिख दो उसे data कह सकते हैं अभी data types क्या होते हैं तुमने कुछ लिख दिया भाई अब तुम तुम वो जो data है वो किस type का है उसे हम data type कहते हैं यह अभी तक मैं बहुत पर बता चुक हो अपने वीडियो में इसलिए जल्दी जल्दी में खतम करने वालूँ तो data किस type कहा है उसे data type कहते हैं माल लेते हैं आपर मैंने यापर मैं पहले font बड़ा कर देता हूँ अब मैं आपर माल लेते हैं मैंने आपर कुछ लिख दिया जैसे आपर मैंने कुछ letters लिख दिया अब यह कहा है यह alphabetic letters है तो यह जो है वह हम python में रेप्रेजेंट करेंगे तो इस तरह से quotes के अंदर रेप्रेजेंट करते है तो यह एक string हो गया तो यह किस तरह का data type है अब हम कोई number लिख दें तो यह numeric data type है जिसे हम int कह सकते हैं या फिर अब यह float बन गया तो इस तरह से और अगर तुम्हे complex number भी लिखना है तो यहाँ पर यह real part हो गया और उसके बाद फिर plus देके यहाँ पर imaginary part हो गया और यहाँ पर j तो यह मेरा एक imaginary number यानि की मेरा एक complex number बन चुगा तो यह इस तरह के data types होते हैं अब हम एक एक करके इसके अंदर deep dive करते हैं तो सबसे पहला आता है numbers ठीक है अब हम numeric data type में क्या क्या लेते हैं integers, फिर floating exponent, notation, complex, यह हमारे numeric data types हैं ठीक है a is equal to और फिर कोई एक integer डाल सकता हूँ मैं ऐसे ठीक है या फिर अगर मुझी user से input लेना हुआ मैं क्या करूँगा माल लेते है b, b is equal to int ठीक है मैं int बाहर पर रखा हुआ है उसके बाद फिर input और input के अंदर जो मुझे prompt दिखाना user को मुझे बू लिखना जा enter an integer ठीक है तो अगर मैं तुम्हें इसे run करके दिखा हूँ run करने के लिए मैं आपर पहले print भी करा जिता हूँ ताकि तुम्हें पता चले कि print में क्या है sorry b में क्या है और a में क्या है तो यहाँ पर मैंने लिखा print print function के अंदर हम डालेंगे a और b यानि के पहले a print होगा फिर b print होगा और क्या है दोनों में मैं आपर अब तुम्हे run करके दिखाता हूँ इसे ठीक है आपर f5 करके मैं आपर इसे run करूँगा लिखा हुआ रहा है enter an integer क्या integer enter करूँ मैं मैं 9 एंटर कर देता हूँ ठीक है तो अभी आपर यह 6 प्रिंट कर रहा है और 9 प्रिंट कर रहा है ठीक है तो यह था integer data type इसके बाद हमारे पास boolean data type है boolean data type में हमारे पास दो चीज़ा आती है पहला true और दूसरा false उनको लिखने का जो तरीका होता है वो कुछ इस तरह से होता है जैसे यहां पर अगर मैं कोई एक value डाल दूँ कोई एक variable है यहां पर A इसमें मैं store करता हूँ true तो वह मैं कैसे करूँगा T capital रहेगा फिर बागी सब छोटा अभी वहीं पर मैं B में false कर देता हूँ तो यह दो चीज़े है इन चीज़ों को हम कहते हैं boolean data types और python इनको इस तरह समझता है कि कोई चीज या तो true है या तो false है इन data types में अगर मैं आप पर A और B को print कर वा रहा हूँ तो क्या print होगा देखो true और false imaginary number जिसकी value होती है under root minus 1 ठीक है तो complex number क्या होता है यहाँ पर हम इसे दो part में represent करते हैं पहले हम एक real part रखते हैं फिर plus करके imaginary part और उससे multiply करते हैं under root minus 1 और यह मैं कैसे करूँगा यह मैं करूँगा ऐसे अगर मैं इसे A में store करवा रहा हूँ ठीक है तो यहाँ पर तुम देखो real part मुझे डालना है real part में देखो real और imaginary part यह दोनों part जो है इनमें हम integer store कर सकते हैं यहाँ पर मैं 5.6 कर देता हूँ फिर मैं यहाँ पर plus करूँगा और plus करने के बाद फिर से यहाँ पर मैं imaginary part डालूँगा imaginary part में क्या डालूँगा कोई भी एक दूसरे integer डाल सकता हूँ कोई भी एक दूसरे integer डाल सकता हूँ तो यहाँ पर मैं 6.4 डाल देता हूँ ठीक है और इसके बाद मैं यहाँ पर J लिखूँगा J की इसको रपेसेंट कर रहा है चूट रहा था मैं यहाँ पर complex data type add कर देता हूँ तो हमने अभी क्या पढ़ लिया integers पढ़ लिया integers और boolean दोनों पढ़ लिया अभी यहाँ पर floating point numbers भी है ठीक है यहाँ पर complex numbers हमने पढ़ लिया एक और बचरा कौन सा numeric data types में floating point numbers ठीक है यहाँ पर decimal के बाद कुछ value है तो इसे मैं करन करूँ तो यह 5.6 ही आ रहा है तो लेकिन यह कौन सा data type है यह हमारे पास floating data type है ठीक है यह हम floating point कहते हैं यह फिर float बहुते हैं simply ठीक है यहाँ पर इसे मैं अटा देता हूँ तो इसे हम किन-किन तरह से represent कर सकते हैं तो इसे represent करने के लिए हमारे पास दो तरीक है पहला fractional form और दूसरा exponential form ठीक है तो fractional form यह simple वागा है जिस तरह से हमने किया है और दूसरा का है exponential form यह exponent notation भी कह सकते हैं तो यह हम कैसे करते हैं इसमें हम क्या करते हैं इसे कि अगर मुझे यो बताना यह कि जैसे कि अगर मुझे यह बताना है कि light की speed किया है तो light की speed हम कैसे कहते है light की speed है 3 x 10 to the power 8 ठीक है, 3 x 10 to the power 8 meter per second तो यहाँ पर हम इसे कैसे represent करना है? इसे मैं represent करना चाहूं, तो उसके लिए एक shortcut है यहाँ पर मुझे पूरा पूरा नहीं लिखना पड़ेगा यहाँ पर मैं लिखूँगा 3 into 10 की power इस चीज़ को हम E से denote करते हैं ठीक है 3 E और उसके बाद फिर 10 ठीक है यह हो गए इस तरह से हम represent कर सकते हैं कि इसको 3 into 10 to the power 8 को तो यह एक shortcut है यह तुम समझ जाओ इसे मैं अगर print करवाना चाहूँ तो यहाँ पर यह तुम देख सकते हो print कराने के बाद यह क्या दे रहा है मुझे तो floating point numbers भी हमने समझ लिया complex number भी हमने समझ लिया अभी क्या हमारे पास strings तो string का भी मैंने तुम्हें बता दिया है string के उपर मैंने वीडियो भी बना दिया है देखो जितने भी अलग data types है ठीक है यहाँ पर यह basic data types है कौन-कौन से numbers और string के जो है basic data types है उसके बाद फिर आगे हमारे पास और भी data types है तो यहाँ पर यह जो string menu तो यहाँ पर यह जो strings है तो strings के लिए वे अलग chapter है हमारे पास list के लिए अलग chapter है tuples, sets, dictionary sets का chapter नहीं है तुम्हारे से लिए बस में बाकि इन सब का से लिए chapter है तुम्हारे में तो सब हम पढ़ने वाले है तो अभी हम बात करने वाले strings के बारे में तो strings क्या होते है अगर तुम अपने keyboard में किसी भी character को लिख दो, उनका combination मना दो और उसको quotes के अंदर enclose कर दो, तो वो तुम्हारे एक string बन जाता है तो यहाँ पर जैसे कि मैं कुछ भी लिख देता है और इसको मैं quotes में enclose कर दूँगा कौन से quote मैं enclose करूँगा या तो single quote, double quote या फिर triple quote, सब का अपना अलग अलग काम है तो अगर तुम double quote से enclose करते हो या फिर single quote या फिर triple quote किसी से भी enclose करते हो तो तो तुम्हें खतम भी उसी से करना है मतलब मैं इस combination of characters को से कोई सही थर CR-C tava नहीं है तो मैं आपर double quote यूज करना है to double quote ही यूज करना है single quote यूज करना है single quote यूज करो और triple quote के लिए भी dein कτοद का यूज करो गया तो मैं ऐसा नहीं करना है कि एक बार तुमने single quote डाल दिया फिर double quote डाल दिया इसका कुछ और ही मतलब हो जाएगा तो इस तरह से हम strings का use कर सकते हैं strings को हम represent कर सकते हैं यहाँ पर मैं अगर इसे print करके दिखा हूँ तो तुम देख सकते हैं यहाँ पर simply हमारा जो string है वो print हो जाता है इस तरह से अब यहाँ पर string मैंने कुछ बेकार सा लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पर मैं कुछ अच्छा लिख देता हूँ कुछ बहुत अच्छा लिखता हूँ तो यहाँ पर मैंने कुछ बहुत अच्छा लिख दिया ना किसी भी language में तुम बात करो तो वो 0 से start होता है, 1 से नहीं, वो 0 से start होता है, तो यहां से अगर मैं शुरू करूँ, तो यह 0 position पर है, ठीक है, फिर यह 1st position पर, 2nd position पर, 3rd, 4th, 5th, 6th, तो अब यहां पर यह index बोला जाता है, इन चीजों को, किन चीजों को बोला जाता है, जैसे मैंने तुम्हें positions बताया, तो r का position क्या है, 0, तो 0 इसका index हो गया, उसी तरह से a का क्या हो गया, 1, तो यह a का index है, वो 1 हो गया, ठीक है, तो इस तरह से 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह इस तरह से positions हो गया है, इसे हम index भी कहते हैं, अब यहां पर जो हमारे पास indexing होती है, python में वो दो तरह की होती है, forward indexing भी होती है, और backward indexing भी होती है, forward indexing क्या होता है, simple वो जो मैंने अभी तुम्हें बताया, यहां से indexing करो, अगर तुम 0 से तो, यह 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, तो यह 6 तक जा रहा है, ऐसा क्यों है, जबकि इसमें character 7 है, क्योंकि यह 0 से शुरू हो रहा है, जाहीर सी बात है, तो यहां पर तुम एक चीज notice करो, कि indexing जब हम कर रहा है, forward indexing की बात कर रहा होगी मैं, तो जब हम indexing कर रहा है, forward indexing, तो वो कहां से शुरू हो रहा है, कहां terms पे खतम होगा, अगर मैं size of the string n मान लो तो, ठीक है तो वो 0 से शुरू होगा और n-1 पे खतम हो जाएगा, ठीक है, यानि कि जैसे कि मेरे पास यह साथ characters है, तो 7 n-1 क्या हो गया, 6, यानि 0 से शुरू हो रहा है, 6 पे खतम हो रहा है, तो वो हो गया 0 0 to 6, ठीक है, 0 to 6 यह चीज़ है यहापर, तो यह इसकी indexing यह है, forward indexing, अब मैं बात करता हूँ, backward indexing के बारे में, तो backward indexing क्या होती है, backward indexing जो होती है, वो इधर से शुरू होती है backward से, ठीक है, तो यहाँ पर यह जो last वाला character है, यह minus 1 इसका जो position है, वो हो जाएगा, यानि इसकी जो index है, अगर backward indexing की बात करूँ मैं, तो यह minus 1 हो जाएगी फिर minus 2, minus 3, minus 4 minus 5, minus 6, minus 7 ठीक है, तो अगर मैं इसमें general terms में बात करूँ तो वो कैसे होगा यह start होगा, minus 1 minus 1 to n ठीक है, अभी forward indexing कैसे हो रही थी, forward indexing यहाँ पर से 0 से लेकर n minus 1 तक हो रही थी, और backward indexing कैसी होगी, यहाँ पर minus 1 से लेकर n ठीक है, तो यह था काम indexing का, मतलब पता करना की कौन से position पर तुमारी जो जो पसंद की चीज है, वो कहाँ पर ठीक है, तो यहाँ पर मैंने तुम्हें index तो बता दिया, अब मैं indexing का तुम्हें यूज बता देता हूँ, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर print कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर देखना है कि 0, 1, 2 second position पर कौन सी चीज है, एक के second position पर कौन सी चीज है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर यह square brackets का यूज करूँगा, और square brackets के अंदर अपना index दिख दूँगा, तो index क्या है यहाँ यहाँ पर क्या है, second, ठीक है, तो यह दिखना है, यहाँ पर मैं इसे run करके यहाँ पर मेरे पास j लिखके आ रहा है, यानि कि यह जो print function है, यह मुझे a variable के अंदर, जो second index में जो चीज है, वो निकाल के दे रहा है, ठीक है, और यही पर अगर मैं तो मैं backward detoxing का यूज करूँग के दिखा हूँ, तो मैं तुम्हें roughly बता देता हूँ कि क्या होता है, उसमें क्या होता है कि हम कुछ एक particular range of characters चुनते हैं, range of position चुनते हैं और उसको बाहर निकालते हैं, कैसे? जैसे कि मुझे यहाँ पर सिर्फ माल लेते हैं, राज बाहर निकालना है, ठीक है? तो उसके लिए मैं क्या करूँगा? मैं यहाँ पर उसकी शुरी की position डालूँगा, शुरी की position क्या है? यहाँ यहाँ पर 0 लिख देंगे और 0 से लेकर, यहाँ पर हम क्या डालेंगे? यहाँ पर यहाँ पर 2 प्लस 1 वाली थी, ठीक है? तो यहाँ पर A, J, J कौन से position पर है? 2nd position पर, और यहाँ पर 2 प्लस 1, तो वो 3 हो गया, तो यहाँ पर मैं 3 डाल दूगा, तो यहाँ पर मेरे पास क्या एक्स्ट्रैक्ट हो कहा आएगा? राज, इसे मैं रेन करके दिखाद आ रहा है, तो इस तरह से slicing का काम होता है, ठीक है और यहाँ पर क्योंकि तुमने अभी सीख लिया है, indexing ठीक है, तो क्या हम यहाँ पर कुछ चीज को change कर सकते हैं, जैसे की, यहाँ पर मेरे पास a is equals to r a j and a t h है, ठीक है तो, तो क्या हम यहाँ पर इस वाले a को change करके o कर सकते हैं या फिर कोई और character डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर इसे o करके दिखाता हूँ, ठीक है क्या यह हो पाएगा a का जो कौन से position पर है a, 0, 1 2, 3, 4 4th position पर है, ठीक है, तो यहाँ पर 4 लिखूंगा, 4 is equals to a के 4th position पर मैं कुछ और assign कर रहा हूँ, क्या assign कर रहा हूँ मैं आपर o assign कर रहा हूँ, तो क्या हो जाना चाहिए r, a, j, n, o, t, h तो यह बंगाली accent हो जाएगा खैर मैं इसे run करके दिखाता हूँ तो यह हुआ नहीं, ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा जो string है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, does not support item assignment, यहाँ पर कौन सी बात आती है यहाँ पर mutability और immutability की बात आती है, ठीक है तो mutable क्या चीज, कौन सा जो data type है वो mutable है, कौन सा data type immutable है, इसका भी अलग topic है हमारे chapter में, यहाँ पर यह रहा ठीक है, इस पर भी हम आएंगे, ठीक है तो कुछ data types में ऐसा नहीं होता कि हम किसी एक particular जगा पे किसी एक particular जगा पे कोई चीज change कर पाए, हाला कि अगर मुझे पूरा का variable change करना हो, तो वो मैं कर सकता हूँ a is equals to, अगर मैं सिर्फ o लिखता तो वो हो जाता, ठीक है यहाँ पर मैं तुम्हें run करके दिखाता हूँ और इसकी ज़रूरत तो है नहीं यहाँ पर क्योंकि मैं पूरे के क्योंकि मैं पूरे के पूरे variable की जो value है उसको change कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं अभी ही रहने दें और किसी एक value को change कर दें ठीक है ऐसा तो हो नहीं सकता लेकिन क्या यह इंटीजर में भी ऐसा ही होता है जरा चेक करतें इस बार चेंज करो माले तो सेकंड पूजिशन पे चेंज करता हूं मैं आपर तो सेकंड पूजिशन पे मैं चलो इंटीजर रख लेते हैं कुछ और इंटेजर रख लेते हैं तो क्या यह हो पाएगा ठीक है यह भी नहीं हो पाएगा यानिकि यह भी immutable है अब कौनसी चीज म्यूटेबल है क्वार यह पाएगा अब तो यह काफी इंपोर्टेंट कांसे न्यूटेबल आ सकता है तो मैं अच्छे से एक्स्प्लेन करके लिखना है उसे आगे बढ़ते हैं तो स्ट्रिंग तो तो देख लिया हमने मने हमारे पास आता है लिस्ट तो और tuples जो हैं वो और sets भी ले लो तो यह सारी चीज़े जो है वो काफी similar है ठीक है तो क्या इन में similarity है देखो सबसे पहले बात करते है lists की तो list यहाँ पर मैं एक spoiler दे रहता हूँ कि list जो है वो immutable नहीं होता है वो mutable होता है यानि कि लें कि मान लेते हमें की list बना रहे है माल लो कि तुम पिक्निक पे जा रहे है और तुम एक list बना रहे हो तो कौन सी कौन सी चीज़ की तुम requirement होगी वो सारी items तुम वहाँ पर डालोगे ठीक है list में बहुत सारी चीज़े लिखोगे कि तुमें यह चाईए यह चाहिए यह चाहिए तो इतनी सारी चीज़े तुम लिखने वाले हो और इसे तुम किस तरह से लिख रहे हो एक list में लिख रहे हो simple concept यहाँ पर भी है यहाँ पर भी हम अलग-अलग चीज़ों को store करते हैं ठीक है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हमारा जो जिसे हम store कर रहे है वो same data type का हो मान लेते हैं कि मैंने एक folder बना लिया media नाम का एक folder बना लिया अब मैं उसमें क्या-क्या store कर सकता हूँ मैं photos भी store कर सकता हूँ यह program यह python file है मैं इसे भी store कर दूँ तो मुझे जो मन हो मैं वो वहाँ पर store कर देता हूँ जो मन हो वो store कर सकता हूँ तो simple यह का मैं list का वो क्या होता है कि एक arrangement होता है अलग-अलग values का arrangement होता है और यह ज़रूरी नहीं है कि हर एक item जो है जो कि उसमें store की हुई है वो सारे कि सारे save data type की हो हम किसी भी data type को store कर सकते है integer को store कर सकते है string को store कर सकते है किसी को भी चलो एक list बना के दिखाता हूँ मैं तो यहाँ पर list बनाने का कौन सा तरीका होता है यह मैंने यहाँ पर angle brackets का जूश कर दिया यह मेरा एक list बन चुका है अगर मैं तुम्हें दिखाओं कि यह कौन सा data type है तो यह मैं आपर simply type करता हूँ और type function के अंदर मैं आपर a को डाल के print करवाता हूँ तो यह मुझे बता देगा कि यह एक list बन चुका है तो यहाँ आपर list के अंदर हमें आपर कुछ values डालेंगे कौन कौन से values डालेंगे माल लेते हैं आपर मैंने पहले one डाल दिया one के बाद कोई string डाल देते हैं abc डाल देते हैं इसके बाद और कुछ बताओ इसके बाद मैं क्या डाल देता हूँ मैं आपर कोई floating point डाल देता हूँ चलो ठीक है तो यहाँ पर मैं type function को हटा रहा हूँ तो अब यहाँ पर मैं इसे print करूँ यहाँ पर print करने के बाद यह इसी form में आ जा रहा है तो यह एक list है ठीक है तो इसे हम list कहते हैं अब भी list में हम क्या क्या और operations perform कर सकते हैं उसके लिए अलग chapter है list manipulation का similarly strings के लिए अलग chapter है strings में बहुत सारे काम होते हैं list में अलग काम होते हैं tuples में काम होते हैं dictionaries में काम होते हैं सब के लिए अलग chapter है तुम्हें tension नहीं लेना है या फिर बोल सकते हैं शायद तुम्हें और tension लेना है तो मुझे यहाँ पर कौन से position डालनी होगी 1 ठीक है इस position पर हम change करेंगे तो क्या change करते हैं यहाँ पर हम मान लेते हैं यहाँ पर मैं क्या change करूँ यहाँ पर फिर से कुछ अची चीज लिखते है ठीक है मैंने कुछ अची चीज फिर से लिख दी तो अगर मैं इसे अभी रंट करके देखूं तो देख सकते हो यहाँ पर वो change हो चुका है तो किसी particular value को यहाँ पर मैंने change कर दिया है अगर मैं अब मान लेते हैं कि b को change करना है मुझे ठीक है यहाँ पर देखो तुम list के अंदर string है और मैं string के किसी value को change कर रहा हूँ तो यह क्या होना चाहिए अब बताओ क्या होना चाहिए देखो यह नहीं हो पाएगा क्यों हो नहीं हो पाएगा क्योंकि मैं यहाँ पर change किसमें कर रहा हूँ मैं string में change कर रहा हूँ और string क्या है string जो है वो एक immutable data type है तो मैं यहाँ पर फिर भी तुम्हें तुम्हारे दिल को तसली देने के लिए मैं से चेंज करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर मैं रख देता हूँ 0 1 फिर्स पुजिशन पर भी ठीक है तो यानिकी लिस्ट के पहले element पहले element नहीं सॉरी ये first element पर यानिकी 0 के बाद 1 यानि 1 position पर first index के element पर जो पहला element है ठीक है यानिकी इसके अंदर जो पहला कौन सा ये 0 और फिर ये 1 बी ये जो है में कर रहे है मैं जरा run करता हूँ इसे देखो या पर ये error आ चुका है तो इस तरह से हम list पर काम कर सकते हैं अब आता है हमारे पास क्या अब आता है हमारे पास tuples ठीक है tuples क्या होते है tuples same to same list है ठीक है जैसा तुमने list तमझा वैसा ही same to same tuple है बस यहाँ पर brackets का change होगा ठीक है जिस तरह से जब हम tuple को represent करेंगे तो यहाँ पर बस bracket में square brackets की जगा हम यहाँ पर यह जो parenthesis है इसे लगाएंगे ठीक है और यह लगाएंगे बाकि सब कुछ same रहेगा लेकिन और यह जो है यह तो सही नहीं होगा तो इसे मैं अठा देता हूँ यहाँ पर तो सबसे पहले मैं इसको comment out कर देता हूँ ठीक है इसे मैंने comment out कर दिया है याने कि अब यह line जो है इसका कोई impact नहीं होगा हमारे program में हमारे पास अभी meaningful दो ही line है ऐसा क्यों बनाया गया जब तुम्हारा list और tuple दोनों से में तो क्यों बनाया गया ऐसा ऐसा इसलिए बनाया गया क्योंकि हमारे जो tuple है वो immutable होता है तो यहाँ पर अब मैं तुम्हें किसी एक value को change करके दिखाता हूँ क्या वो होगा तो क्या वो होगा जरा मैं इसे run करके देखूँ तो यहाँ पर यह error आ गया नहीं होगा मतलब कि हमारे जो tuple है वो immutable होता है same to same list है बस brackets का अंतर है और क्या अंतर है और यह अंतर है कि यह immutable है अभी introduction पढ़ रहे हैं इसलिए हमने अभी बस दो ही अंतर जाना है आगे और भी बहुत सरी चीज़े हैं जब हम इनका individual chapter पढ़ेंगे list का अलग, tuples का अलग तो उसमें तुम्हें और चीज़े मिलेंगी अलग, ठीक है आगे बढ़ते हैं अब हमारे पास है sets तो sets का क्या है कि तुम्हेरे syllabus में कोई chapter है नहीं इसका लेकिन फिल्बी मैं तुम्हें एक introduction देता हूँ अगर class 11 दे तुम्हें मैं मैंस लिया होगा तो तुम्हें पढ़ा होगा sets का एक chapter पहला ही chapter है तो वो chapter तुम्हें पढ़ा होगा उसमें भी अलग-अलग items का जो है तो वन को अगर मैं यहापर फिर से डाल दूँ यहापर फिर से मैं यहापर one डाल देता हूँ तो यहापर देखो मैंने दो चीज़, दो बार one डाला हुआ है तो अगर मैं इसे print करवाना चाहूँ इसको हम पहले comment out कर देते हैं हम नहीं चाहते है कि इसके वज़े से कोई impact पड़े हमारे program में तो अगर मैं इसे अभी run कर वा हूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो हमारा जो एक one है वो neglect हो चुगा है यहाँ पर one फिर abce और फिर एक यह floating number यह आ चुगा है तो यह खासियत है sets की क्या खासियत है कि यह duplicate items को नहीं लेता ठीक है और अब हम चाहते है कि हम यह check करना चाहते है कि क्या set जो है वो mutable है या immutable है तो अगर मैं इसे भी run करके दिखाऊ तो यह एक error आ गया मतलब कि हमारे जो set है वो भी immutable data type का है ठीक है तो अभी तुम समझ चुके होगी कि कौन सी चीज immutable है कौन सी चीज mutable है अभी तक हमारे पास कौन सी चीज mutable है हाथ में आई है वो है list उसके अलावा अभी तक हमने जो कुछ भी देखा वो सारा का सारा immutable है इसके बाद क्या है हमारे पास इसके बाद है dictionary अब dictionary में क्या होता है तुम्हारे पास जो भी dictionary है उसमें तुम क्या करते हो उसमें words लिखे रहते हैं और उसके बाद उनके meanings लिखे रहते हैं यानि कि अगर तुम इन्हें एक pair की तरह देखो word और फिर meaning ये एक pair बन गया तुम्हारे class में भी कुछ लोगों के pair बने होंगे उस तरह से यहाँ पर भी अगर तुम देखो तो यहाँ पर भी pair बनती है चीजों की पहले key होता है और उसके बाद उसका एक value होता है ठीक है तो इसे हम कैसे बनाते हैं हम कैसे dictionary बनाते हैं और कैसे इन पर काम करते हैं तो उनके लिए देखो dictionary के लिए जो bracket यूज होता है वो भी यही है यह जो curly braces है यही brackets यूज होता है ठीक है और उसके बाद चलो यहाँ पर मैं तुम्हें एक dictionary बना कर दिखाता हूँ dictionary तो मैंने यहाँ पर एक key value pair बना लिया है यहाँ पर कितने key value pairs है total तीन key value pairs है कौन कौन से सीता, राम, राधा, कृष्णा, शिव, पारवती तो यह सारे key value pairs है तो इसमें key कहा है पहली चीज को हम key बोलते हैं और उसके बाद एक colon देते हैं तो key, colon, और value तो इस तरह से हम एक pair बना रहा है तो यह दोनों चीज जो है वो एक pair बन गई है और उसके बाद फिर हम comma दे रहे हैं यानि कि comma का मतलब है इसके बाद एक दूसरी key value pair start हो रही है यह एक key value pair अलग हो गई तो dictionary में क्या होता है इस तरह से key और value के pairs होते हैं और तुम्हारे पास जो सच में जो dictionary है तुम्हारे पास घर पे पड़ी ही जैसे तुम कभी उठाते नहीं हो तो उसमें क्या होता है कि यहाँ पर यह word लिखा होता है और उसके बाद meaning लिखी होती है यही काम तो होता है dictionary का तो बस dictionary का काम यही है कि key value pairs में हम काम करते हैं अभी dictionary में हम indexing कैसे करते हैं यहाँ पर जो मैं indexing करना चाहूं तो मैं कैसे करूं यानि कि अगर मैं A के first position की चीज लिख रहा हूं तो क्या मुझे यह वाली पेर उठा के देगा कैसा होना चाहिए यहाँ पर मैं इसे हटा देता हूं इसे मैं comment out कर देता हूं बार बार एकी चीज़ को comment out कर देता हूं अब मुझे गुस्ता आ रहा है तो मैं इसे delete कर देता हूं तो यहाँ पर मैं A में indexing करने वाला हूं तो A की अगर मैं second position पे बात करूं करूं तो क्या print होगा यह चलो इसे turn करके देखते हैं यहाँ पर यह error आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है ऐसा इसली हो रहा है कि हम dictionary में जब अपने elements को सजा कर लिखते हैं तो वो कोई एक arrangement नहीं होता कि यह जो हमारी यह वाली key value के pair है वो second time में आ रही है यह हमारी पहली key value pair है यह हमारी दूसरी key value pair है इस तरह से नहीं लिखता dictionary जो है वो कभी भेदबाव नहीं करता वो सब को इधर उधर से arrange कर देता है मतलब इसमें position की जो है वो जादा priority नहीं है तो इसमें हम indexing कैसे करेंगे इसमें हम indexing करेंगे keys की मदद से अगर मैं यहाँ पर क्या करूँ अगर मैं यहाँ पर जैसे की अगर मैं यहाँ पर सीता लिख दूँ तो यहाँ पर सीता जो है वो एक key है अगर मैं इसे run करना चाहूँ तो यहाँ पर मुझे value मिल गया तो इस तरह से key यहाँ पर indexing होती है तो यहां पर मैं कुछ चेंज करता हूँ, ठीक है, यहां पर मैं यह चेंज किया, अगर मैं इसे अभी रण करके देखूं, तो यहां पर यह नहीं हो पा रहा है, अच्छा, यहां पर मैंने यह mistake किया, कि यहां पर इसे मुझे string के form में देना, क्योंकि key जो है, वो string है, यहां कि जो है, की जो है, वो string के form में है, ठीक है, यहां पर key जो है, वो कोई एक number भी हो सकता है, ठीक है, कोई एक floating point भी हो सकता है, लेकिन ध्यान रहे है कि तुम जब भी कोई key बना रहे हो, तो वो हमेशा एक immutable data type का हो, ना कि mutable data type का हो, ठीक है, तो अगर मैं इसे अभी run करूं तो यहां पर यह क्या मुझे दे रहा है, यह श्रीराम दे रहा है, ठीक है, यानि की इसका मतलब क्या हुआ, कि हमारे dictionary के अंदर, जो यहां पर seeta जो है, इस key के अंदर जो value है, वो change कर रहा है, राम से हटा के वो Shri RAM कर रहा है, ठीक है, तो यहां पर यह change हो जा रहा है, या और बाखी सब immutable data types हैं, तो हमारे पास आता है mutability और immutability का concept, तो अब तक मैंने तुम्हें जितने भी data types है, सब के बारे में बताया कि कौन सी चीज mutable होती है, कौन सी चीज immutable होती है, तो यहां पर मैंने तुम्हें बताया बहुत कुछ, ठीक है, तो अब मुझे फिर से बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहां पर एक concept यहां पर रहा रहा है, जो कि तुम्हें जानना जरूरी है mutable और immutable में, ठीक है, तो वो क्या concept है, जब मैं तुम्हें इसे पहले वाला जो chapter था, python fundamental था शायद, तो उसमें मैं तुम्हें बता रहा था, हम जब C और C++ में programming करते हैं, तो उसमें क्या होता है, कि कोई एक value जो है, वो किसी एक variable में, वो किसी एक variable में store होती है, ठीक है, लेकिन python में ऐसा नहीं होता है, python में क्या होता है, कि कोई भी एक जो value है, वो उस variable को refer कर रही होती है, या फिर हम यह कह सकते हैं कि वो जो variable है वो उस value को refer कर रहा होता है ना कि उसमें store होता है ठीक है यानि कि अगर मैं a equals to one लिख रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि a के अंदर one store हो गया ऐसा नहीं है तो यह चीज को समझाने के लिए जो सबसे best data type है मेरे पास वो है list क्योंकि यह immutable है तो इससे मैं तुम्हें अब समझाता हूँ तो यहाँ पर मैं जैसे की a is equals to one लिख दिया ठीक है तो यह क्या कर रहा है एक को refer कर रहा है ना कि एक को store कर रहा है इसे मैं समझा सकता हूँ किससे list से तो उसके लिए मैं आपर एक list बनाता हूँ चलो मैं आपर एक list बना लेता हूँ यहाँ पर मैं one लिखता हूँ ठीक है फिर मैं आपर कोई character डाल देता हूँ फिर कोई और character डाल देता हूँ मैं कुछ भी डाल रहा हूँ यहाँ पर फिर मैं कुछ भी डाल रहा हूँ फिर और कुछ भी डाल रहा हूँ आपर नहीं ऐसे नहीं डाल सकते तो यहाँ पर मैंने कुछ बेकार सी चीज़े डाल दी अब इनको डालने के बाद यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि मैं एक और वैरियेबल बनाता हूँ और इस वैरियेबल के अंदर मैं एक और डालता हूँ ठीक है अब तुम तो अब मैंने आपर B में जो है वो A assign कर दिया ठीक है अब मैं क्या करता हूँ इसके बाद की A में कुछ changes करता हूँ तो फिर मैंने दिखोंगा कि क्या वो change B में भी हुआ है या फिर क्या वो change B में नहीं हुआ है ठीक है तो तो यहां पर मैंने इसको replace कर दिया तो तुम्हें पता है कि यह एक mutable data type है तो यह replace हो चुँगा होगा अगर तुम्हें कोई doubt है तो मैं इसे run करके दिखा देता हूँ अगर मैं इसे run करूँ तो यहां पर देखो यहाँ पर यह बेकार सी चीज यह अच्छी सी चीज से replace हो चुकी है तो अब मैं आपर क्या करने वाला हूँ कि मैं आपर check करने वाला हूँ कि क्या यह change B में भी आया है क्योंकि A जो एक list था उस list को मैंने B में assign कर दिया अब मैं आपर A के किसी चीज को change कर रहा हूँ तो क्या यह वो change B में भी आएगा ज़रा मैं यहाँ पर देखता हूँ B लिखके देखता हूँ यहाँ पर मैं अगर run करूँ तो run करने के बाद यहाँ पर मेरे पास same चीज आ रहा है यानि कि B में भी वो change आ गया है ठीक है तो ऐसा क्यों हो रहा है मतलब इसमें क्या बताना चाहरा हूँ मैं यह बताना चाहरा हूँ कि देखो A कुछ चीज थी ठीक है अब मैंने A को किसी चीज में assign कर दिया अब मैं A में जो भी changes कर रहा हूँ वो B में भी हो रहा है लेकिन लेकिन अगर मैं यह सोचू कि यहाँ पर store करने का concept जो है वो use हो रहा है यानि कि A में अगर मैंने यह चीज store हो गया ठीक है store कर दिया तो यह चीज A में store हो गई अब B में मैं A को store कर रहा हूँ तो B में A store हो गया अब मैं A में change कर रहा हूँ तो फिर A में जो चुछी store की हुई थी वो चीज चेंज हो गई तो इससे B को तो कोई फर्क होना नहीं चाहिए था न इससे क्यों B को फर्क पढ़ रहा है तो ये जो चीज होती है store होने वाले concept ये C, C++ इन languages में होती है ठीक है और यहाँ पर अगर मैं Python के बारे में बोलूँ तो Python में का होता है refer करने का concept होता है यानि कि हमारे पास A में मैंने कोई एक value बनाई ठीक है अब ये जो value है ये हवा में तैर रही है और हमारा जो variable है A वो जो variable है A वो उस चीज को refer कर रहा है और फिर जब मैं A को B में assign कर दे रहा हूँ तो B जो है वो B भी उस हवा में तैरती हुई value को refer कर रहा है ठीक है यानि हमारे ये जो दोनों लड़के हैं वो एक ही लड़की को देख रहा है तो ये concept यहाँ पर use हो रहा है refer करने का ना की store करने का मतलब शादी करने का अब आगे बढ़ते हैं अब आता है हमारे पास operators तो operators जो होते हैं वो काफी बार मैंने तुम्हें बताया operators बहुत easy है जल्दी से जल्दी मैं तुम्हें आपर फिर से revise करवा देता हूँ तो operators कौन-कौन से होते हैं सबसे पहले बात करते हैं arithmetic operators के बारे में तो arithmetic operators क्या होते हैं यानि plus, minus, multiply, division, modulus ठीक है तो यह सारे operators होते हैं और यहाँ पर एक और चीज़ मैं तुम्हें बता देता हूँ अगर किसी को नहीं पता हो तो तो यहाँ पर अगर मैं modulus operator का use तुम्हें बता रहा हूँ तो जैसे कि मान लेते हैं 1, 2 और यहाँ पर मैं % का sign दे रहा हूँ और फिर यह % के बाद 2 डाल रहा हूँ तो यहाँ पर क्या print होना चाहिए जिनको पता है वो पहले मुझे बताओ क्या होना चाहिए ठीक है तो मैं assume कर रहा हूँ कि जिने जिने पता है उन्होंने 0 answer दिया होगा और मैं से run करूँ तो यह पर तुम देख सकते हो 0 आ रहा है ठीक है इस चीज को मैं फिर से ज़रा सही कर देता हूँ तो यह पर तुम देख सकते हो 0 आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है तो यह जो modular operator है यह मुझे remainder देता है यानि कि अगर मैं 12 को 2 से divide करूँ तो remainder कितना आ रहा है क्या आ रहा है 0 आएगा obviously क्योंकि 2 into 6 is equals to 12 ठीक है अब इसका use बहुत जादा होता है जब भी तुम्हें कोई यह कहे कि तुम्हें जब भी तुम्हें कोई ऐसा है गए कि तुम्हें एक ऐसा program मनाना है जिसमें तुम्हें चेक करना है कि कोई दी हुई एक value है कोई दिया हुआ एक number है अब चेक करो कि वो even है या odd है तो इस तरह से simply तुम चेक कर सकते हो even और odd में और यहाँ पर कौन से operator जो है वो नये तुमारे लिए हो सकते हैं जैसे कि एक double division का जो operator वो तुमारे लिए हो सकता है नया ठीक है इसे हम flow division भी कहते हैं अगर मैं इसे अभी तुम्हें run करके दिखाऊ तो देखो यह क्या हो रहा है यह six आ रहा है मतलब क्या है मतलब यह कि चलो मैं काम करता हूँ यह पर single division यूज़ करता हूँ अगर मैं इसे अभी run करूँ तो यह six point zero आ रहा है चलो कुछ तो difference है क्या difference है देखो python में तुम जब भी किसी चीज को divide करोगे तो obviously बात है और यह बहुत important बात है कि वो तुम्हें answer में एक float value ही देगा भले ही तुम्हेरे पास six आ रहा हो तो वो six point zero प्रेंट करके देगा तुम्हें याने कि एक float value हो ठेक है जिनको नहीं पता है वो मैं उन्हें में बता दूँ कि six point zero है यह भी एक float value है अगर six लिखो तो वो एक integer है लेकिन six point zero लिख रहे हो ना तो यह एक float number है और और क्या बताना है और यह बताना है कि देखो जब भी तुम किसी चीज को divide कर रहे हो तब तुम्हेरे पास क्या आने वाला है लेकिन अगर यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं 12 by 2 को 3 by 2 कर देता हूँ यहाँ पर मैं 3 by 2 कर दिया अब मैं यहाँ पर मैं run करूँ तो यहाँ पर मैं पस क्या रहा है 1.5 लेकिन double division यानि flow division क्या करता है ना कि यह जो चीज आ रही है जो भी चीज आएगी तो उसमें सिर्फ जो फ्रैक्शनल पार्ट आ है उसको हटा देगा वो उसे वो नेगलेक्ट करेगा तो यानि कि 1.5 आ रहे हैं या पर तो इसके जगह पर यह मुझे सिर्फ 1 देगा यानि सिर्फ इंटीग्रल पार्ट होती है ये जो हमारे पास यह है इसे हम कहते है expansion operator तो यह हमारे पास exponential operator गौह यह तो यह हमारे पास exponential operator बंच हो जो तुम पावर में लिखते हो न वह ही है अगर मैंस करें कर Exactly Do जो पावर है वो 9 है, simply यह यह कह रहा है अगर मैं आपर 2 का पावर चलो 2 रहने दू तो यह मुझे 4 दे देगा ठीक है, तो simple है, तो यह थे कुछ mathematical operators, यानि arithmetic operators कौन-कौन से, plus, minus, multiply division, फिर modulus और यह exponential, flow division ठीक है, यह थे कुछ, ठीक है और मैंने तुम्हें कुछ का इनमें बता दिया कि क्या काम होता है, और इनमें जो plus वाला operator है minus, multiply, division, यह बहुत ज़ादा hard operator है तो इनके बारे मैं तुम्हें नहीं बताने वाला यहाँ पर हमारे पास एक और अच्छी चीज आती है जो कि यह augmented assignment operator ठीक है, तो यह क्या होती है यह तुम देख लो, यह कोई अच्छी चीज होती है मेरे से ज़ादा नहीं तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ a equals to 1 मैंने यहाँ पर a1 लिख दिया a equals to 1 दिया, अब मैं क्या कर रहा हूँ कि a जो है, उसकी value 1 से increment हो जाए यहाँ पर a equals to 1 plus 1 यह लिख सकता हूँ या फिर इसका जो shortcut है वो क्या है, sorry, यहाँ पर a equals to 1 plus 1 नहीं, यहाँ पर a equals to a plus 1, यह लिखना है मुझे तो यह मुझे 2 print करके देगा, ठीक है, यहाँ पर तो मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ पर मैं a लिख देता हूँ मैं हर बार a पता नहीं क्यों use कर रहा हूँ चलो run करते हैं तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, 2 print हो क्या आ रहा है मतलब a की जो वली है, उसमें 1 जो है, वो add हो गया है तो यह लिखने का यह जो चीज है, यह line लिखने की यह, तो यह जो line है, इसको लिखने का एक shortcut भी है वो कहा है, यहाँ पर मैं equal to के पहले बस एक plus लगा दू, ठीक है, प्लस लगा दू, ठीक है, तो plus लग गया है अब मैं इस चीज को आपर से हटा दू, तो इसका मतलब यह ही है, कि a में जो है, वो one add हो जाएगा तो इसे मैं run करके देखूँ, तो अभी भी वही आ रहा है, यानि कि a में पहले one गया, यानि कि a जो है, वो one को refer कर रहा है और उसके बाद a में one जाने के बाद उसमें one और add हो जा रहा है, और उसके बाद फिर यह प्रिंट हो जा रहा है तो यहाँ पर multiply वगरा भी कर सकते है, multiply, division, यह सब भी कर सकते हैं, मैं तो यह सब भी कर सकते हैं, यहाँ पर मैं multiply करके दिखाता हूँ, a into और फिर 2, इसका मतलब क्या हो जाएगा, a is equals to a into 2, यह हो जाएगा, यहाँ पर मैं इसे run करके दिखाता हूँ, 2 आ जाता है, ठीक है, यहाँ पर फिर से मैंने, यहाँ पर मैं एक ही चीज़ पता नहीं क्यों ले रहाँ बार-बार, तो 6 कर देते हैं यहाँ पर, चलो यहाँ पर, अब दिखरा होगा तुम्हें, आप सब समझ में आ रहा होगा, तो यह था augmented assignment operator, अब हमारे पास जो operator आता है, वो है relational operator, relational operator, नाम से समझो, relation, वो क्या करते हैं, तुम्हारे relatives, marks compare करते हैं, अपने बच्च जाता है कि कौन सी चीज थोटी है, कौन सी चीज बढ़ी है, तो यहाँ पर, कौन कौन से relation operator होता है, greater than, less than, यहाँ पर मैं तुम्हें science दिखाता हूँ, देखो यह हो गया, फिर less than equal to, greater than equal to, चलो इसे में compare करके तुम्हें दिखाता हूँ, मेरे पास इसमाल लेते हैं, दो variables ह और दूसरे में मैंने, दूसरे में मैंने two लिख दिया, ठीक है, तो यहाँ पर मैं print करता हूँ, और यहाँ पर कुछ condition लिख सकता हूँ, मैं यहाँ ठीक है, तो condition में क्या लिखूँ, condition में यह लिख देता हूँ, कि a is greater than b, क्या यह सही है, नहीं, यह गलत है, तो यहाँ पर करके देगा यह मुझे फॉल्स प्रेंट करके देगा यहां पर तुम्हें रण करके दिखाता हूं यह देखो यहां पर यह फॉल्स प्रेंट करके दे रहा है चलो अभी और क्या कर सकता है मैं आपर मैं आपर इसे टू करवा देता हूं सबसे पहले यहाँ पर मैं से अविरेंट करूँ, तो यह true आ गया, अभी आता है हमारे पास, यह हमने less than और greater than देख लिया, अब मेरे पास और कौन कौन सी चीज़े हैं, less than, equal to और greater than, equal to यह चीज़े भी हैं, तो less than, equal to मैं यहाँ पर देखता हूँ, यह क्या हो गया, true, ठीक है, तो equal to क्य होता है, equal to हमें यह चेक करके देता है, मतलब equal to के पहले जो चीज़ लगी हुई है, क्या यह चीज़ Trou है, या फिर क्या यह दोनों values Equal है, यह printed करके देता है, ठीक है, तो A भो obviously B से क्या है, चोटा है, ठीक है, तो यह true होना चाहिए, या फिर, तो यह true होना चाहिए, ओर a जो है وہ b के equal भी हो तो भी true हो ठीक है, हम इसे ये कह रहा है, याने की अगर मैं इसके जगा पर two कर दूँ तो भी ये true होनी चाहिए, ठीक है और अगर मैं इसे हटा के ये करूं, तो यहाँ पर मैं बस एक error आ जाएगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर मैं यह जो operator यूज कर रहा हूँ यह एक valid operator नहीं है, यह एक assignment operator है, ठीक है, तो इसमें मैं equal to check करने के लिए मैं use नहीं कर सकता, उसके लिए मुझे यह आपर दो बार equal to लिखना पड़ेगा, तब यह मुझे check करके देगा, कि यह दोनों चीजे जो है, वो equal है या नहीं, ठीक है, त अगर दोनों में से कोई एक चीज fulfill हो रही है, तो true print करके दो, और अगर नहीं हो रही तो false print करके दो, यह कह रहा है हम इसे, ठीक है, और यहाँ पर मैंने तुम्हें यह assignment operator को हटा कर, यह double equal to लगा दिया, यह equality check करने के लिए है, ठीक है, equality operator कहता है इसे, और उसके बाद आता अगर तो मैं यहाँ पर equal to देते हो, तो उसे हम कहते है, not equal to, ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं a is not equal to b, क्या यह चीज सही है, नहीं यह चीज गलत है, क्योंकि दोनों तो equal है, तो यह मुझे false return करके देगा, ठीक है, तो यह not equal to का का काम है, तो हमने relational operator में कौन कौन सी less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, और फिर equal to, यान equality operator, और फिर not equal to, यह चीज़े हमने देख ली, अब यह जो है, वो अलग अलग जगा पर अलग तरह से काम करेगा, मतलब कि अगर मैं numbers में देखू, और फिर मैं यहाँ पर इसे अगर strings में दिखाऊ, तो वो अलग तरह से काम करेगा, मतल यहाँ पर मैं assume करके चलता हूँ, चलो मैं assume कर लेता हूँ, r वो जो है, r की जो value वो बढ़ी है, तो क्या यह सई written करेगा, क्या यह true written करेगा, अगर मैं इसे run करके दिखाऊ हूँ, तो यह true बोल रहा है, यह कह रहा है कि r जो है, वो बढ़ी है, एसे, ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर, चलो, यहाँ पर मैं small a कर दूँ, और अगर मैं इसे abhiren करूँ, तो यहाँ पर यह false कह रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, और अगर मैं इसे equal भी करूँ, तो भी यह false कह रहेगा, ऐसा क्यों होगा, तो यहाँ पर एक concept आता है, ASCII code का, ठीक है, तो जब मैं तु उनका हर एक कोड हूता है, मतलब तुम्हारे पास लिखा वू ए उसका भी एक कोड होते हैं, फिर लिखा हुँए तो कोड की कोड है, तो अगर तुम्हें रहे है कि किसका कोड है तो वो तुम गुगल पर जाके लिख सकते हो, तो यहाँ पर मैं simply try करता हूँ यह लिखने का ASCII codes ठीक है अच्छा तो यहाँ पर internet connection चाहिए तो यहाँ पर मेरे पास ASCII codes का जो result है वो आज चुका है यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ जो D is याँ नि डेसिमल में जो कुछ भी लिखा हुआ है यह सारे ASCII ASCII codes है ठीक है और यहाँ पर किसके ASCII codes है वो इन चीजों के ASCII code है यहाँ पर यह जो symbol है symbol लिखा हुआ है इन चीजों के ASCII code है तो यहाँ पर अगर मैं नीचे आँ हूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर character है तो R का क्या code है 82 तो यहाँ पर capital R का जो आसकी code है वो 82 है तो अब तुम समझ रहे होगे कि यह R को बड़ा Q बता रहा था और अब तुम देखो कि यहाँ पर uppercase लिखा हुआ है मतलब क्या यानि कि lowercase और uppercase चीजों का अलग-अलग होता है ठीक है मैं दिखाता हूँ small a किस से बड़ा है capital R से बड़ा है ठीक है वो क्यों हो रहा है अब तुम्हें बता चलगा होगा क्योंकि small a जो है वो 97 है और capital R जो है वो 82 है और क्या तुम्हें यह सब याद रखना होगा क्या तुम्हें हर एक symbol का जो है वो asking code याद रखना होगा नहीं तुम्हें याद नहीं रखना होगा अगर तुम्हें बहुत चुल है याद रखने की तो तुम क्या कर सकते हो यहाँ पर तुम यह कर सकते हो कि यहाँ पर बस यह याद रखो कि एक आ जो code है वो 65 है ठीक है और उसके बाद फिर इस तरह से सीरीज में चल रहा है ठीक है 65 चल रहा है और फिर 66, 67 इस तरह से चल रहा है और फिर Z का क्या है 90 ठीक है तो इतना याद रख सकते हो कि 65 से शुरू हो रहा है 90 पे खतम हो रहा है किस के लिए upper case के लिए और अगर lower case की बात करें, तो यह 97 से शुड़ू हो रहा है, और फिर आगे का तुम 26 add कर लो उसमें, यानि कि तुम्हें बस क्या करना है, दो numbers याद रखने हैं कौन-कौन से, 65 और 97, दोनों में तुम 26 plus कर लो, क्योंकि 26 letters होते हैं, टोटल alphabet में, तो यह बस तुम्हें याद रखने हैं, तुम्हें याद रहे का लिए, और बागी characters की, तुम्हें याद रखने की कोई जरुरत नहीं है, तुम बस एतना याद रखलो. लेकिन अगर मैं यहां पर क्या करूँ कि यहां पर मैं multiple characters डाल दूँ यहां multiple characters डाल दूँ तब यह कैसे काम कर रहा है देखो अब इसे भी समझना पढ़ेगा तुम्हें तो यहां पर मैंने a में किते characters डाले तीन यहां पर मैं और भी characters डाल देता हूं चलो और उसके बाद B में मैंने किते characters डाले सिर्फ दो, अगर मैं भी से run करके देखूँ तो यह false आ रहा है, क्यों? क्योंकि यह मेरे को सबसे पहले first character जो है वो check करके दे रहा है, तो first character की कौनसी value जो है वो बढ़ी है कौनसी value बढ़ी है तुमारे पास यह condition false आ रही है, और इसलिए यहाँ पर यह false print हो रहा है, ठीक है? तो यहाँ पर यह काम हो रहा है अगर मैं क्या होगा, अगर मैं यहाँ पर यह चीज भी same डालू, ठीक है? यहाँ पर मैंने यह first character same डाल दिया अब मैं आगे कुछ भी डाल रहा हूँ, ठीक है? अब क्या होगा? अगर मैं यह से अभी run करके दिखाऊं, तो अभी भी यह false आ रहा है false यह नहीं क्या कहना चाहरा है, यह कह रहा है कि B की जो value है, वो बढ़ी है अब यह क्यों हो रहा है? यह इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पर यह जो second character है, उस पर भी तुम देख लो यहाँ पर A जो है, वो क्या है? और T जो है, वो क्या है? A का जो aski code है, वो obviously क्या था? वो 97 था, ठीक है? और उसके बाद फिर तुम आगे जोड सकते हो कि T का क्या होगा? जो B होगा, वो A से तो बड़ा ही होगा, इसलिए हमारे जो B में जो string है, वो बड़ा है, ठीक है? और B में जो string है, उसके बड़े होने के वज़ह से यह जो statement है, वो गलत हो गई और यह false हो गया, ठीक है? चलो, यह तो तुम्हें समझ में आगे कि सबसे पहले क्या चेक करता है Python इनमे, सबसे पहले चेक करता है इनके जो सबसे शुरू में जो letters है, उनके ASCII codes को चेक करता है, ठीक है, यहाँ पर तुम 1 डाल दो, तो 1 के ASCII codes को compare करेगा, यह capital R के साथ, ठीक है? तो यह इस तरह से किस जगह पर, आज की वेलियू को, जो है, वो बड़ी हो रही है, तो वो चीस चेक करता है, अब तुम्हें समझ में आ गया है यह शुरू से चेक करता है हर एक values को कि किस जगह पे ask की value जो है वो बड़ी हो रही है तो वो चीज बड़ी हो गई ठेक है तो यहाँ पर पूरा का पूरा खेल ask की codes का है यह तुम्हें समझ में आ गया होगा यह relational operator हम strings में कैसे use करते हैं यह तुम्हारे exam में आ सकता है और थोड़ा tricky लग सकता है लेकिन अगर तुम्हें अभी तक यह वीडियो देख ली तो तुम्हें समझ आ गया होगा अब हमारे पास आता है identity operator identity operator क्या अगरता है जैसे की equality operator था वो क्या करता था वो दोनों के values को चेक है था हमां लेते मेरे पास दो values है अगर मैं अगर मैं बात करूँ identity operator की पहला is और दूसरा is not तो अगर मैं आप पर is करूँ ठीक है तो is क्या करता है दोनों की addresses को check करता है इस क्या करता है दोनों के addresses memory address को check करता है अब address तुम कैसे पता करोगे address पता करने के लिए तुम्हारे पास एक function है जो कि एक ID function ठीक है ID के अंदर सबसे पहले मैं ID के अंदर मैं A को पास करवाता हूँ, उसके बाल फिर मैं B को भी पास करवाता हूँ, फिर मैं चेक करूँगा कि दोनों की जो एड्रेसेस हैं, वो क्या सेम है या नहीं, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दोनों को लिख दिया, अगर मैं इसे अभी रन करवा हूँ, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, दोनों को जो एड्रेस है, वो अलग-अलग है, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर सेम चीज लिख दूँ, यहाँ पर इसको भी बन लिखू, यहाँ पर इसको भी बन लिखू, से मैं अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ मैं क्या करता हूँ बीक का जो वैल्यू है उसे मैं यूजर से एंटर करवाता हूँ ठीक है अब तुम यहाँ पर देख रहे होगे कि दोनों की वैल्यू तो अब तुम देख रहे होगे कि यहाँ पर यह दोनों के addresses को check करता है लेकिन अब तुम सोच रहे होगे कि यह is और is not में और यह equal to में अंतर कहा है ठीक है दोनों same काम ही तो कर रहा है यह is का काम कर रहा है और यह यह is not का का काम कर रहा है तो दोनों में अंतर क्या है तो अंतर क्या है इस में यह कब अलग काम करता है, यह मैं भी तुम्हें दिखाता हूँ, चलो हम यहाँ पर क्या करते हैं, कि यह एक change करते हैं, यहाँ पर मैं इसको रहने देता हूँ, और equal to का तो तुम्हें पता है कि जब equal to कब आना है, जब दोनों equal रहेंगी, तो इसमें कोई doubt नहीं है, ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर एक change करता हूँ, मैं यहाँ पर इसको अटाता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, int, input, enter, कुछ भी, ठीक है, enter करो, चलो ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक integer type को enter करवा रहा हूँ, ठीक है, और one भी हमारा integer है, अब मैं यहाँ पर run करता हूँ, चलो run कर में यहां मैंने one लिख दिया अब क्या हो रहा है अभी address में तो अभी यह true आ रहा है देखो अभी हर बार नहीं होगा यह हर case में नहीं होगा यहां पर एक चीज़ अलग होने वाला है कब अलग होने वाला है जब मैं इसे काम कर तो मैं इसे integer को हटा के अगर मैं string कर दूँ या फिर complex number कर दूँ ठीक है या फिर float point कर दूँ तो इन cases में क्या होगा तो इसमें मैं क्या कर रहा हूँ मैं मान लेता हूँ मैंने या पर एक string लिख दिया मैं मान लेते मैंने a b c d कर दिया ठीक है और अगर मैं user से अभी input ले रहा हूँ यहाँ पर user ने भी a b c d यह लिख दिया अब मैं इसे enter करूँ तो तो मैं यहाँ पर देख रहे होगे कि यहाँ पर एक error आ रहा है यह error क्या कहना चाह रहा है यहाँ पर मुझे string में input लेना है तो obviously यह string data type का होगा और यह by default input का जो होता है वो string यह होता है तो इसको पहले ठीक करते हैं फिर से ठीक करते हैं हाँ आ गया a b c d अब मैंसे अभी एंटर करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो दोनों का address बदल गया है ठीक है और अगर string के जगह अगर मैं क्या का यूज़ करूँ और मैं अगर यहाँ पर complex number भी यूज़ करूँ या पिछला example इंटीजर का था तो इंटीजर में मैंने टू लिख दिया है यहाँ पर और यहाँ पर फिर से इसे इंटीजर कर देते हैं ठीक है इंट चलो यह भी इंटीजर बन गया अब क्या कर रहा है हम यहाँ पर मैंने चलो यहाँ पर भी मैंने टू कर दिया तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर बहुत ज्यादा लंबा इंटीचर दे दूँ जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ चलो मैंने बहुत लंबा इंटीचर दे दिया और इसी चीज को कॉपी करके copy कर लिया मैंने ठीक है अब मैं इसे paste करूँगा तो यहाँ पर मैं इसे run कर रहा हूँ मैं इस चीज़ को यहाँ पर paste कर रहा हूँ और यह paste हो नहीं रहा है तो paste करने के लिए मैं एक मिनिट मैं एक जुगार लगाता हूँ तो यहाँ पर मैं तो यहाँ पर मैंने इसे paste कर लिया तो अगर मैं इसे अभी run करूँ तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कि यह मुझे false कह रहा है यानि कि अब इनके memory address जो है वो change हो चुके है तो memory address change हो रहा है किस जगह पे change हो रहा है जब भी हम input ले रहे हैं user से उस time पे change हो रहा है ठीक है और user से input लेने पे भी किस conditions में change हो रहा है वो तुमारे पास तीन conditions है तुमारे जो operands है यानि कि A और B की जो values है मतलब जिन variables से तुम compare कर रहे हो तो या तो वो strings होने चाहिए या तो floats होने चाहिए या फिर complex होने चाहिए complex numbers या फिर क्या होना चाहिए कि वो integer में अगर हैं तो वो बहुत बड़े integers हो ठीक है जैसा कि अभी तुमने देखा तो उस case में क्या होगा कि input की जो address होगी वो change हो जाएगी अलग हो जाएगी ठीक है और अब मैं एक काम करता हूँ तो अब यह true कह रहा है ठीक है यानि कि अब यहाँ पर यह कह रहा है कि दोनों same है ठीक है यहाँ पर मैंने input नहीं लिए इसलिए ठीक है तो तुम्हें क्या करना है कि तुम यह समझो कि is क्या कर रहा है यह भले ही is जो है वो similar है equal to equal to यानि equality operator के लेकिन is क्या check कर रहा है addresses check कर रहा है और addresses यहाँ पर अलग कब हो रहा है addresses यहाँ पर तब अलग हो रहा है जब भी same values है ठीक है तो same value होने पर भी address कब अलग हो रहा है address कब change हो रहा है address तब change हो रहा है जब हम input function का यानि एक जगह पर किसी एक variable लिए user से input ले रहे हैं और उसमें भी क्या condition है उसमें भी ये condition है कि या तो user ने जो input दिया तो वो number जो या तो अगर वो number है तो वो integer नहीं होना चाहिए अगर integer हो तो बहुत बढ़ा integer होना चाहिए जैसा कि तो मैं भी screen पे देख रहे हूँ या फिर वो string होना चाहिए या फिर फिर फ्लोट या फिर complex number होना चाहिए इन चीज़ों पर क्या होगा इन चीज़ों पर हमारा जो address होगा वो अलग हो जाएगा ठीक है एक बार फिर से बोल रहा हूँ सुनो इस पर ध्यान से सुनो तो change कब होगा address same value होने पर भी address मतलब equal value होने पर भी address change कब होगा address अलग तब होगा जब हम एक के लिए किसी एक के लिए यूजर से input ले रहे हो ठीक है और यूजर से input लेने पर भी वो जो type होगा उसका वो integer नहीं होना जाए अगर integer हो तो काफी बड़ा integer हो जैसा कि तुम्हें screen पर दिख रहा है वरना उसे या तो वो string हो या तो वो complex number या फिर floating number हो ठीक है तो यह था कहानी किसके लिए is operator के लिए और अब तुम्हें याँ पर ये भी ध्यान में आ रहा होगा कि क्या हमें किसी एक के लिए सिर्फ input लेना है मतलब हमारे पास दो अगर values है तो क्या हम उसमें सिर्फ एक के लिए ये value user से input करवाएं तब क्या ये चीज होगा तो चलो उसे try करते हैं ठीक है हम try करते हैं इस बार की दोनो values हम user से लें तो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर यह कह रहा है कि दोनों जो है वो equal है ठीक है मतलब दोनों equal है अब मैं आपर किसी एक को अगर मैं int और फिर किसी एक को मैं user से input करवाँ हूँ input ठीक है और यहाँ से लेकर इसको हटा जिता हूँ यहाँ पर enter ठीक है enter कुछ भी enter करो चलो ठीक है ठीक है तो यहाँ पर मैं user से input करवाँ हूँ पहले चीज यूजर से input करवा रहा हूँ चलो enter करवाया मैंने दोनों के value अलग हुए ठीक है अब मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं इस चीज़ को भी user से input करवाँगा ठीक है तो यहाँ पर मैं इस चीज़ को copy कर लेता हूँ यह मैंने copy कर लिया और एक काम करता हूँ मैं इसको comment out कर देता हूँ और नीचे क्या कर रहा हूँ मैं a equals to ये ठीक है मैं नहीं ये कर लिया तो अब मैं दोनों में एक ही number डालने वाला हूँ ये बड़ा सा integer या फिर अब देखो ये जो बड़ा सा integer है ये भी वही काम करने वाला जो की कोई string करेगा या फिर जो कोई complex number करेगा या फिर कोई integer करेगा sorry integer नहीं कोई floating point करेगा तो मैं इसे copy कर लिया अब मैं इसे input में डालने वाला हूँ अगर मैं इसे बिरन कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं यहाँ पर sorry इसे सही करते है सही करते है यह मैंने पहले वाले के लिए डाल दिया, दूसरे वाले के लिए भी यह डाल दिया, अब क्या हो रहा है, अब false आ रहा है, ठीक है, यानि कि जब भी हम input करवाते हैं user से, तो वो एक अलग value ले लेता है, ठीक है, एक अलग जगा पे उसे store करता है, उसकी एक memory address अलग हो जाती ह है, लेकिन अगर वो integer हो और छोटा integer हो, तब वो ऐसा नहीं होता, लेकिन अगर बड़ा integer हो, या फिर string हो, या complex number हो, या floating point हो, तब अलग हो जाता है, तो यह काफी detail में मैंने तुम्हें समझा दिया, कि यह is operator और is not operator, जो की identity operators है, वो उनका काम कैसे होता है, तो अब मेरे प पढ़ा होगा, तो तुम्हें पता होगा कि and का क्या काम होता है, और का क्या होता है, not का क्या होता है, अगर या फिर किसी और से भी पढ़ा हो, तो यहाँ पर यह ही होता है, मतलब logical में यही चीज़े आती है, अगर मैं आपर तुम्हें print कर रखके लिखाऊं, तो अगर मैं रन करूं इसे, तो यह true print करके दे रहा है, मुझे, ठीक है, तो यह क्या कर रहा है, चलो यह काम करता हूं, यहाँ पर मैं zero कर देता हूं, ठीक है, zero और कोई भी एक value डाल देता हूं, अगर मैं इसे अभी run करूं, ठीक है, तो यह मुझे, यह value है, वो print करके दे रहा है ठीक है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि python जो है वो क्या करता है वो हमेशा empty value को और 0 को false मानता है और भले तुम उसमें कोई भी value दे दो उसे अगर boolean में समझना है तो वो उसे true मान लेगा समझ गया कौन-कौन चे value empty value को और 0 को वो false मानता है बाकी उसे तु उसे वो true मान लेगा तो इसका use बहुत जादा होता है कहां if else वाले conditions में if else conditions में तुम अगर जब भी use करो तो वो उसका एक अलगी chapter है उसमें मैं तुम्हें अच्छे से बताने वालू हूँ तो उसमें बहुत काम आएगा यह और वाली जो चीज है वो तो और क्या करती है अ ठीक है तो और क्या करती है कि अगर दोनों में से कोई एक value true हो तो उसे वो true समझती है अगर दोनों true हो तो उसे भी वो true समझती है ठीक है और अगर दोनों value 0 हो तो उसे वो false समझती है सिमिलरली अगर हम बात करें and की तो and में क्या होता है and को दोनों values true चाहिए तब ही वो उ not को true के पहले लगा दो तो वह false बन जाता है अगर false के पहले लगा दो तो वह true बन जाता है यहां मैं तुम्हें दिखा देता हूँ not और यहां पर मैं true लिख देता हूँ या फिर true के जगह मैं यहां पर कोई condition भी टाल सकता हूँ two is sorry यहां मैं डाल देता हूँ two is smaller than three तो two is smaller than three क्या है यह कौन सा यह सही है या गलत है इसे मैं bracket के अंडर पहला एंड क्लोज कर देता हूँ ताकि तो मैं president समझने में कोई अभी फिलाल कोई problem ना हो ठीक है तो not और उसके बाद फिर यह है इसे अठाता हूँ मैं अभी यह सही हो गया तो यह अंदर की जो condition है वो सही है ठीक है तो यह true है और true के बाद यह क्या कर रहा है not वो से false होना दे रहा है तो यह मुझे totally क्या प्रिंट करके देगा यह मुझे false प्रिंट करके दे रहा है ठीक इस नाम का तो उसमें क्या था उसमें क्या था कि उसमें तुमने बाद मास का शायद एक रूल पढ़ा होगा तो पढ़ा ही हुगा यह तो उसमें क्या होता है कि हमारे पास यहां पर यह दो operators आ गया है तो हमारे पास कोई भी एक expression ऐसे करके दिया होता है और उसे simplify करने के हम किरले हुआ है्ट तो उसका एक रूल होता है पहले हम द्यूजिन करते हैं फिर Multiplications करते हैं ठीक है फिर like यह two-th था है तो उस अद्से यहाँ पर हमारे पास सिर्फ नंबर्स इन होते हैं यहाँ पर बहुत सारी चीज़े होती है तो यहाँ पर इसका भी एक रूल है तो अलग-अलग operators होते हैं तो python में जो है वो हम अलग तरीके से solve करते हैं चीज़े python में हम उस चीज़ को precedence बहुते है हर एक operator का मतलब कोई एक precedence होता है मतलब priority wise operators जो है वो set की होती है अगर मैं तुम्हे आप पर google में दिखाऊं चलो दिखाते है तुम्हें तो तुम्हें google पर सिर्फ इतना type करना है operator precedence and associativity in python तो तुम्हेरे पास बहुत सारे websites आएंगे तुम्हें किसी एक में चले जाना है ठीक है तो यहाँ पर मेरे पास दिखो यह चीज़े आ चुकी है तो operators का मैंने जैसे क तुम्हें बताया कि एक order होता है ठीक है solve करने का तुम्हेरे पास कोई expression अगर होगा python में तो उसे solve करने का एक तरीका होता है वो तुम्हें पुराना तरीका नहीं use करना है board mask का तुम्हें यह तरीका use करना है ठीक है तो एक किस तरह से है तो सबसे पहले देख लो parenthesis अब द नहीं मालूम है तो तुम उस चीज को parenthesis में डाल दो जैसे कि अगर तुम्हें 1 प्लस 2 प्लस 3 करना है चलो इसको अटा दो 1 प्लस 2 और divided by 3 ठीक है तुम्हें अगर यह solve करना है और जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मैंने set आ दिया 1 sorry 1 plus 2 by 3 तो तुम यहा पर क्या चाहते हो अगर तुम चाहते हो कि 1 plus 2 पहले solve हो और उसके बाद जो result है वो divide हो 3 से तो उसके लिए तुम क्या कर सकते हो 1 plus 2 को यहाँ bracket पर डाल सकते हो अब जब 1 plus 2 पहले evaluate होगा और उसके बाद फिर वो divide होगा 3 से यह तुम आप basically पता ही होगा ठीक है तो parenthesis में किस इसी भी चीज़ को डालने से उसकी जो precedence है उसका precedence है वो बहुत जबढ़ जाता है सबसे उपर हो जाता है ठीक है यानि कि python जब उसको चीज़ को solve कर रहा होगा यानि कि अगर मैंने A में इस चीज़ को डाल दिया ठीक है ब्रैकेट वाले चीज़ को solve करता है, ठीक है, तो यह काम है, parenthesis का, ठीक है, अगे बढ़ते हैं, अब आता है slicing का, ठीक है, तो slicing किसमें था, strings में, ठीक है, अभी अगा तुम्हें समझ नहीं आ रहा कोई बात नी, string तुम्हें समझ जा जाएगा कब, जब तुम पढ़ रहे उसकी वीडियो अप्लोडेड है, चैनल पर तुम देख सकते हो, तो subscription यानि index और slicing, तो यह चीज़े जब आएंगी, यह उसके बाद पढ़ेगा इस चीज़ को, उसके बाद फिर await है, ठीक है, यह चीज़ अभी तुमने नहीं पढ़ा है, यह तुम्हारे syllabus में भी नहीं है, फिर आगे बढ़ते हैं, exponent है, ठीक है, फिर उसके बाद exponent का, जो precedence है, उसके बाद फिर positive, negative, bitwise, not, कोई बाद नहीं, यह तुम्हें समझ नहीं रहा है, कोई बाद नहीं, इस चीज़ को रहने दो, आगे बढ़ते हैं, खैर यह तुम्हें समझ आ जाना चाहिए, फिर भी मै दिख लेता है, और bitwise not क्या है, कि यह not operator का simply काम करता है, ठीक है, bitwise not है, तो यह क्या करता है, वह simply not operator का काम, जो कि मैं भी तुम्हें बदा था, वो करता है, उसके बाद फिर multiplication, matrix, और division, floor division, remainder, इन सब का same precedence है, अब तुम सोच रहे होगा, कि अगर same precedence है, तो यह से solve कैसे करे तो यहाँ पर काम आती है, associativity, ठीक है, यह हमारा precedence है, ठीक है, यह 1, 2, 3, 4, इस तरह से precedence है, और associativity, याने कि, यह left to right है, याने कि python जब इसको solve कर रहा होगा, तो यह मान लेते है, यह एक ही चीज़ है, ठीक है, एक चीज़ में हम यह नहीं देखना है, चलो आगे बढ़त होता है, ऐसे तो left to right ही होता है, अगर तुम भी किसी चीज़ को solve कर रहे होते हो, तो तुम left to right चीज़ों को देखते हो, लेकिन, अगर यहाँ पर exponent की बात है, ठीक है, तो वो right to left होता है, right to left मतलब कैसे, मान लो, मैंने तुमने यह लिखा, 2, और फिर यहाँ पर exponential operator दे दिय है, और यह three, two into two into two हो गया, याने कि two to four photos हो eight, तो यहाँ पर इसकी value eight हा रही है, तो इसको कैसे देख रहा है, क्या वो, यह ऐसे देख रहा है, two की power three, या फिर वो, ऐसे देख रहा है, ठीक है, तो यह इस तरह से देख रहा है, three जो है, वो किसकी power में two, याने कि अगर मैं इसकी पावर में अगर 4 कर दूँ ठीक है, चलो यहां पर थोड़ा कम करते हैं से 2 कर देते हैं, तो यहां पर मैंने यह चीज लिग दी, तो तुमें इसका मतलब क्या समझ रहे हो, क्या तुम इसका मतलब यह समझ रह 272 की, चलो पहले %2 भी कर देते हो मैं से, और फिर 8 का जो है वो स्कोर हो जागा यानि 64 अगर मैं से अभी रिन करके देखूं तो यह 512 आ रहा है यह 64 नहीं आ रहा है ऐसा क्यों कि लेफ्ट तो हम सॉल्व कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर तुम देख सकते हैं यहाँ पर एसोचीटिविटी क्या है इसकी यहाँ पर और exponent कहां यह रहा है exponentiation तो exponentiation की जो एसोचीटिविटी है इसको सॉल्व करने का तरिका right to left है यानि की हाँ तो यहाँ पर मैं अगर left to right solve कर रहा है तब मेरे पास आ रहा है 65 सॉर्य तब मिरे पास क्या रहा है 64 कैसे 2 का para pivot क्या होता आ है 2 का क्यूब होता है ऐत allowed क्यों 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 क्यों降 containment ऊसक्वायर कर रहा हैAnt Cup इnew 64 तो इस तरह से 64 हा रहा में लेकिन अगर मैं इत तब आ जब मैं इसे left to right solve कर रहा हूं लेकिन इसकी associativity क्या है यहाँ पर तुम देख सकते हैं exponentiation की जो associativity है वो है right to left हैना इसे मुझे left to right नहीं solve करना है मुझे इसे right to left solve करना है यह तुम्हें हमेशा यह दखना है जो चीज़ा है वो इस तरह से इसे solve करना होगा यहाँ पर यह तुम्हें ध्यान रखना है यह बहुत से लोग यहाँ पर गलत कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर मैं इस चीज़ को solve करने जाओ तो क्या होगा ठीक है यह इस तरह से solve होगा यहाँ पर तुम्हें थ्री का स्क्वाइर कर दो तो वह 64 यह निकरना है तुम्हें इस और इस साइड से मैं तुम्हें अगर solve करना तो ऐसा निकरना है तुम्हें कि टु की पावर तुम ध्री कर दो और उसके बद फिर जो हो जाएगा क्योंकि मैंने आपर तुम देख सकते हो जान बुचके मैंने आपर पहले इंडरॉम नंबर लिखा हुआ है ठीक है तो यहां पर तुम्हें कैसे सॉल्व करना है सबसे पहले तुम्हें इस चीज़ को सॉल्व करना है ठीक है यानिकि 3 का पावर 2 तो यह 9 हो तो 2 की पावर 9 तो हमेरे पास 512 आ जाएगा तो यह दया पर तो associativity का भी यह काम है तो तुम देख सकते हो तो फिर multiplication division इन सब का जो weight है वो सेम है यानिकि तुम्हारे पास अगर शुरू में जो चीज़ा है वो कर दो तुम्हारे पास बले शुरू में multiplication आ जाए division आ जाए flow division जाए remainder आ जाए जो जी शुरू में आ जाए वो कर दो ठीक है क्योंकि left to right है जो करना है करो ठीक है उसके बाद फिर addition subtraction ठीक है उसके बाद फिर बागी की चीज़े तुम्हें ध्यान नहीं रखनी है ध्यान अगर तुम्हें रखना है तो यह चीज़े ध्यान में रखनी है क boolean not boolean and boolean or ठीक है यह चीज़े तुम्हें ध्यान में रखनी है अब भी मैं तुम्हें कुछ expression भी solve करके दिखाऊंगा फिलाल तुमने यह देख लो कि सबसे पहले parenthesis होता है उसके बाद slicing और indexing होती है ठीक है left to right सब कुछ left to right चलता है कौन सी चीज़ यहाँ पर right to left चल not ठीक है तो not वाली जो चीज़ है वो right to left चलती है और if health condition ठीक है तो अभी तुम्हें क्या करना है कि ज्यादा मत देखो चलो मैं तुम्हें बतायता हो तुम क्या क्या देख लो यह देखो ठीक है देखो शुरू से parenthesis देख लो यह देख लो फिर exponential समझ लिया है तुमने ठी positive negative bitwise not ठीक है उसके बाद फिर multiply यह भी ठीक है यह भी ठीक है नोट बना लो चलो तुम और उसके बाद फिर and ors और यह सारा चीज़ भी है ठीक है यह भी देख सकते हो तुम्हें काम करो इसका note बना लो और फिर तुम्हें जो जो चीज़ यहां पर समझ आ रही है description में तु उसका weighted जो है वो काफी उपर है ठीक है तो वैसे उतना difficult तो नहीं आने वाला तुम्हेरे पास तुम्हेरे पास क्या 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 आ सकता है क्या क्या use कर सकते हो किसी expression में वो भी मैं तुम्हें दिखा दूँगा चलो आगे बढ़ते हैं दिखाऊंगा आगे बढ़ते हैं इसक कुछ values का एक combination मना दो जिसका कि एक value निकल के आ रहा है कोई meaningful value कोई meaningful मतलब याने कि कुछ meaningful value निकल के आ रहा है तो वो एक expression बन गया ठीक है मैं फिर से बोलता हूँ कुछ values का इस तरह से combination मना हो कि मिला कर उसका एक अलग value आ रहा है कोई error ना रहा हो तो उसे हमें expression कह सकते हैं तो हमारे बुक में से ही मुझे एक question मिल रहा है उसे मैं solve करके दिखाता हूँ तुम्हें चले यहाँ पर मैं पहले A में कुछ चीज को store करता हूँ एक expression में मैं उसको ही store करूँगा ठीक है तो क्या है यहाँ पर यह 5 यह मैं लिख लेता हूँ पहले तो यहाँ पर मैंने A में एक expression लिख दिया है ठीक है अगर मैं इसे print कर वा लूँ तो इसका answer क्या आना चाहिए तो अब मैं तुम्हें बतातूँ कि इसे solve कैसे करते हैं solve करने के लिए सबसे पहले एक काम करते हैं अब मैं जो कुछ भी लिखूँगा तो अब मैं आपर जो कुछ भी लिखने वाला हूँ comment में लिखने वाला हूँ तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले solve करते हैं parenthesis को तो parenthesis वाली चीज जो है उनकी priority जो है वो सबसे ज़ादा होती है देखो यहाँ पर parenthesis सबसे ज़ादा और वो भी left to right ठीक है तो parenthesis वाली चीज़ों को हम solve करेंगे तो पहले इसको solve करेंगे फिर इसको solve करेंगे left to right यही मतलब है इसका तो यहाँ पर मैं लिखूंगा पहली वाली condition क्या है true है या false है true है true लिख दिया मैंने अब यहाँ पर end हो गया अभी end होने के बाद यह दूसरी वाली condition क्या है true है या false है false है false लिख दिया मैंने उसके बाद और है फिर और के बाद अब यह तीसरी वाली condition क्या है यह हाँ यह true है ठीक है अब उसके बाद फिर मैंने and not और उसके बाद फिर अब ये condition क्या है ये condition क्या है इसे check करने के लिए ये तो parenthesis में है नहीं तो मैं आपर इसे जैसा कत ऐसा ही लिख दूँगा ठीक है 18 ठीक है अब इसके बाद further solve करेंगे हम इसे अब इसे इसके बाद कौन सी कौन सा operator काम में आएगा slicing तो है नहीं उसमें ठीक है और फिर exponentiation है इसमें क्या नहीं exponent इसमें नहीं है उसके बाद फिर उसके बाद फिर positive negative values ऐसा भी इसमें कुछ है नहीं ठीक है not compliment है ठीक है तो यहापर तुम देख सकते हो not जो है वो अभी चलो यहापर bitwise not तो रहने देते हैं यह इस तरह से not नहीं लिखा हुआ है आगे बढ़ते हैं फिर देखो अभी तक क्या क्या किया हमने parenthesis किया उसके बाद तो कुछ भी नहीं किया हमने बैठे है उसके बाद आता है डारेक्ट multiplication, matrix, division, flow, division or remainder, addition, subtraction बाद में तो multiplication, division, remainder यह सारी चीज़े इनका आता है तो यह हमें left to right जिस order में मिल रही उस तरह से हमें से solve करते जाना है तो आब आते हैं नीचे तो क्या है यहापर मुझे multiplication, division flow division कुछ नहीं दिखा रहा कोई बात नहीं आगे बढ़ते हैं और यहापर तुम देख रही हो कि मुझे यहापर addition और subtraction में नहीं दिख रहा कोई बात नहीं आगे बढ़ते हैं चलो additions subtraction भी नहीं दिखा shift भी कुछ दिखा नहीं चलो आगे बढ़ते हैं अभी bitwise इन चीज़ों में भी मुझे कुछ नहीं दिख रहा वो किसी दूसरे value में present है या नहीं तो उसमें हम in और not in का use करते हैं अगर present होगा तो वो in मुझे true return करके देगा और not in तो वो false return करके देगा ठीक है तो अभी क्या है मेरे पास comparison हाँ तो यहाँ पर is not is sorry तो यहाँ पर मेरे पास is not is in not in यह सारी चीज़े हैं और यह इस तरह के greater than smaller than वाले symbols है क्या इसमें ऐसा कुछ बचा हाँ देखो यहाँ पर यह smaller than वाला symbol है वो है और और कुछ है देखो यहाँ पर से अगर मैं तो बता हूँ तो in not in है यहाँ पर सिर्फ not नहीं है not in है तो इन चीज़ों में क्या है यह greater than यह logical operators है सिर्फ logical operators में से यह एक है तो चलो मैं इसे यहाँ पर जैसा कट ऐसा लिख देता हूँ और उसके बाद यह जो है यह solve होगा तो यह solve होने के लिए क्या यह condition true है या false है यह true है मुझे true दिख रहा है मैंने इसे true कर दिया आगे बढ़ते हैं अब आगे बढ़ने के बाद हमारे पास क्या है हमारे पास क्या है उसके बाद मेरे पास not है उसके बाद and है उसके बाद और है तो अब यह तीनों चीज़े ही है तो सबसे पहले not का देखते हैं कहां पर है not यहां पर है not तो इसको मैं पहले copy कर लेता हूँ यहां मैंने paste कर दिया और not true ठीक है यह चीज़ आ रहा है मेरे पास तो not true क्या है not true भाई मतलब false चलो तो यहां पर मैं इसे false कर दिता हूँ यह false हो गया अब क्या है not के बाद end है और उसके बाद और है ठीक है तो यहां पर end क्या है यहां पर end ठीक है और यहां पर भी end ठीक है तो दुनों में से किसको solve करेंगे पहले जो left to right होता है ठीक है तो जो पहले आ रहा है उसको solve करेंगे तो true and false यहां पर मैंने इसे false लिख दिया इसका भी false मैंने ऐसे लिख दिया अब देखो जब क्यूंकि दोनों values false है अब यहां पर एक यह operator बच रहा है और तो यह false आना चाहिए ठीक है तो देखो अब तक मैंने यहां पर run नहीं किया इस program को मैंने बस solve किया इसे किस तरह से solve किया है मैंने इसे solve किया है precedence के help से precedence और logical operator ऐसे लगा कि मैंने इसे solve किया है तो यहां पर तुम देख सकते हो मैं अगर इसे run करूं तो यह false आ रहा है किस reason से false आ रहा है Python ने इतने सारे काम किया है उसके बाद यह मुझे false बोल रहा है ठीक है देखो यहां पर मुझे एक और चीज तुम्हें बतानी है expression के बाद type costing टाइप कास्टिंग तो type costing क्या होती है type costing दो तरह की होती है implicit type costing और explicit type costing तो implicit type costing में क्या होता है अब दुनों में क्या होता है कि data type का conversion हो जाता है ठीक है अगर मैं इसे हटा दूए यहां पर a में मैंने 5 लिख दिया b में मान लेते हैं मैंने 5.0 लिख दिया और मैंने c में add करवा दिया दूणों का ठीक है a plus b तो c कौन से data type का होगा print करता हूँ मैं इसे c को print करवा रहा हूँ मैं आपर तो देखो क्योंकि a जो वो integer में है b float में है तो अगर जादा convenient क्या होगा कि ज यह इसको क्या करके देगा यह मुझे float में convert करके देगा अगर मैं इसे run करूँ तो यह पर तुम देख सकते हो 10.0 ठीक है यहाने कि यह मुझे float point दे रहा है तो यह यहाँ पर क्या कर रहा है यह खुद बखुद data type को change कर ले रहा है ठीक है अपने हिसाब से तो इसे हम कहते ह और आप हो explicit type conversion का तो उसके लिए क्या करता हूं यहाँ पर मैंने a equal to लिख दिया अब a equals to यहाँ पर मैं लिख देता हूं 5.6 ठीक है और अब मैं क्या कर रहा हूं print कर वा रहा हूं यहाँ पर मैं काम करता हूं b में store करता हूं int of a को ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं इसे print कर करवा हूं otis n seven q&aitta क्रिंट कर वहाँ फॉरAudi b के टाइप को प्रिंट कर रओं यहां पर को मैंने विद Wam कुछ से टाइप को प्रेंट करवा रहा रहा ह। तो यह मुझा बता रहा है कि तुम हर एक data type को किसी भी data type में change कर सकते हो मतलब तुमने 5.6 click दिया अब मैं अगर इसे string में convert करना चाहूँ तो क्या होगा ठीक है तो ये मुझे string में convert करके दे रहा है लेकिन वहीं अगर मेरे पास कोई एक string हो ठीक है ये एक string है ये string बन गया अगर मैं इसको integer में convert करना चाहूँ तो क्या होगा error आ गया ठीक है तो ये हर बार possible नहीं होता लेकिन अगर मैं यहाँ पर 5.6 के जगा पर सिर्फ 5 कर दूँ तो यहाँ पर ये मुझे convert करके दे रहा है तो यहाँ पर तुम देख रहा हो कि हर बार कुछ न कुछ अलग सीखने को मिल रहा है तो तुम्हें क्या करना है कि कुछ से अलग-अलग experiments करके देख रहे हैं और सीखना है तुम्हें कि किस जगा पर क्या rules काम कर रहे हैं अब मैं आगे बढ़ू तो मेरे पास क्या आ रहा है modules हा रहा है अब python के standard library modules हा रहे है मेरे पास कौन-कौन से modules है math module, random modules, statistics modules अब modules क्या होते हैं अब modules के पहले तुम्हें यह जानना होगा कि functions क्या होते हैं functions तो मैं पता होगा अगर जिसके पास maths होगा class 11th में तो उसमें पहला है यह नहीं उसमें दूसरा chapter था relation and function का तो तुम्हें पता हो कि function क्या होता है और function मैंने already भी बता हुआ है python fundamentals में भी की function क्या होता है suppose कि तुम क्या कर रहे हो मान लो कि तुमने एक गाड़ी का program किया ठीक है मान लो तुमारे पास कोई एक car है और उसकी programming तुम लिख रहे हो तो उसमें तुम एक काम करवा रहे हो क्या उसकी headlight जलाने का ठीक है और तुम क्या चाह रहे हो कि अगर तुम कभी right turn ले रहे हो तो भी light जले तुम left turn ले रहे हो तो भी light जले तुम गाड़ी का दर्वाजा खोल रहे हो तु भी light जले अब तुम light जला रहे हो तो भी obviously light जले तो हर बार तुम चाह रहे हो कि एक काम जो है वो हो ठीक है तो अब तुम क्या कर रहे हो कि light जलाने का पूरा एक बड़ा program हर बार ना लिखके light जलाने वाले के जितना भी segment होगा उसको एक function मना दो ठीक है ठीक है तुम program लिख रहे हो ठीक है लेकिन उसको एक segment बना दो यानि कि उसको एक अलग function मना दो और जब जब कोई एक काम हो रहा हो तब तुम उस function को call करो ना कि तुम वो program वापस लिखो समझ रहे हो ठीक है तो यह एक function होता है अगर तुम्हें function तुम्हें पता नहीं होगा function अभी होता क्या है तो चलो मैं एक example देता हूँ अगर तुम एक example समझ ना आए पूरी तरह से तो कोई बात नहीं लेकिन समझ में आई जाएगा तो यहाँ पर मैं function का एक program बना कर तुम्हें दिखाता हूँ कि function काम कैसे करता है यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि ऐसा function में बना हो कि जो मुझे मेरा नाम प्रिंट करके दे रहा है F1 नाम का मैंने एक function बना लिया ठीक है अभी वो इस तरह से यहाँ पर मैंने अपना नाम प्रिंट करवा लिया ठीक है तो अब मैं क्या कर रहा हूँ कि चलो मैं काम करता हूँ कि प्रिंट कुछ और भी करवा देता हूँ ठीक है तो अब मैं क्या कर रहा हूँ अब मैं चाहता हूँ कि यह 100 बार प्रिंट हो मान लेते हैं कि यह 100 बार print हो तो उसकी जगह पे आपर मैं print यह जो चीजे हैं यह 100 lines इसके ना लिखके मैं क्या कर सकता हूँ या तो मैं loop भी लगा सकता हूँ तो या तो मैं loop भी लगा सकता हूँ या फिर मैं इस function को हर बार call कर सकता हूँ जब जब मुझे काम हो loop का क्या होगा कि वो एक ही series में हर बार चलेगा ठीक है लेकिन function का क्या होगा कि मैं अपने program के अलग-अलग segment पे अलग-अलग जगह पे उसे लिख सकता हूँ ठीक है कि इतने बार print कर दो या फिर तो सही है तो अब मैं क्या कर रहा हूँ कि इस function को call कर लेता हूँ ठीक है मैंने call कर लिया फिर मैंने मान लेते हैं A में कुछ assign कर दिया ठीक है फिर मान लेते हैं मैंने B में कुछ assign कर दिया कुछ भी काम कर रहा हूँ मैं फिर मेरा मन किया इस काम को करवाने का तो मैंने F1 को फिर से call कर दिया फिर मैं कुछ और काम कर रहा हूँ यहाँ पर उसके बाद मैं फिर से उस function को call करवा रहा हूँ मतलब जितना मन कर रहे मैं उतनी बार function को call करवा दे रहा हूँ ठीक है तो अगर मैं इसे अभी run करूँ तो तुम देख सकते हो यह मैंने जितनी बार function को call कर रहा है उतनी बार यह print होकर आ रहा है ठीक है अभी मेरी आवाज में तुम्हें energy काफी कम लग रही होगी क्योंकि तुम यहाँ पर time देख सकते हो क्या हो रहा है तो यह था function अभी मैं तुम्हें क्या बताने वाल हूँ module के बारे में तो क्या हो अगर मैं कोई program बनाऊ एक ऐसा program file बनाऊ जिसमें मैं सिर्फ functions को define कर आ रहा हूँ कोई काम नहीं कर आ रहा हूँ मैं उसमें सिर्फ functions को define कर रहा हूँ कुछ constants रख रहा हूँ ठीक है तो उसमें मैंने सिर्फ functions को define करके अलग जगा पर store करके रख दिया है और अब मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं एक अलग python file बना रहा हूँ शूरू से और उसमें मैं उस पूरे module को import कर वा ले रहा हूँ ठीक है अब उस मैंने उस module को import कर वाया ठीक है अब मैं पस दो files बन गए पहला एक module का file बन गया और दूसरा मेरे पास original file बन गया जिसमें मैं code करने वाल हूँ तो अब मैं इस file में जो की मान लेते हैं यह मेरी main file है ठीक है मान लेते हैं यह मेरी main file है और यह मेरी module की file है यहाँ पर functions define करके रखे हुए है और यहाँ पर मैं code कर रहा हूँ ठीक है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर इस में एक code लिखूँगा क्या लिखूँगा उस module का मान लेते हैं नाम xyz है तो मैं यहाँ पर लिखूँगा import ठीक है xyz तो ऐसे करके मैं एक module import करवा सकता हूँ और module import करवाने के बाद मैं आपर मैं इसके functions को मान लेते ही एक module की file है तो मैं इसके functions को यहाँ पर डायरेक्ट लिख सकता हूँ ठीक है कोई problem नहीं आगी अब लिखने का भी एक तरीका होता है module वाली file लेकिन हमारे पास बहुत सारे modules जो है वो हमें मिलते हैं ready made ठीक है तो modules कुछ होते है predefined जो कि हमें python की library में भी मिल जाते हैं और कुछ होते हैं जो कि हम define करते हैं हम खुद से भी module बना सकते हैं तो खेर वो अलगी chapter है class 12 में तुम्हें पढ़ना है अभी तुम्हें उन modules के साथ काम करना है जो module उन्हेरे पास है अभी ठीक है तो तुम्हेरे पास कौन-कौन से modules दिये हैं बहुत सारे modules हैं उन में से कुछ modules का नाम है तो मैं अभी बिता जरता हूँ कि turtle तुम उसमें कुछ animation मना सकते हो ठीक है छोटा सा animation और फिर GUI बनाने के लिए तुम्हारे पास एक popular module है जिसे हम कहते हैं tick enter या फिर फिर कुस लोग इसे kinter भी कहते हैं या फिर कुस लोग इसे tk enter भी कहते हैं तुम्हें जो कहना को और जी ओए बनने के लिए और भी modules हैं जैसे कि py cutify ठीक है तो बहुत सारे हैं तो यह हमें क्या provide करते हैं यह हमें functions provide करते हैं additional functions जिनका code हमें लिखने की ज़रूरत न पड़े हम direct function को call करवा के उस काम को करवा लें ठीक है तो अब हमें सबसे पहले देखना है क्या हमें देखना है सबसे पहले math module के बड़े में तो आते है math module पे तो सबसे पहले मैंने तुम्हें क्या बताए था math को पहले import करवाएंगे math module जो है उसे मैं import करवाँगगा उसके लिए मैं inação पर लिखूँगा import math ठीक है अब import कराने के भी अलग-अलग तरीके है यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ from math import देखो मैं यहाँ पर तुम्हें लिखाता हूँ from math import और उसके बाद यहाँ पर मैं functions के नाम लिख सकता हूँ या फिर मैं star लिख सकता हूँ अगर SQL तुमने यूज किया हो select star from table name तुम लिखते हो ताकि तुम्हेरे पास सारा का सारे data आजा है तो उसी तरह के तरह से यहाँ पर भी star का काम है star को यहाँ पर asterisk भी बोलते हैं हर जगा बोलते हैं तो इसका भी वही काम है यहाँ पर यह क्या करेगा कि सारे functions को math से import करवा लेगा या फिर यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं ऐसे comma दे दे के functions का नाम लिख सकते हैं जो भी function का नाम हमें चाहिए मुझे यह functions चाहिए यह एक तरीका है from वाला और यह दूसरा तरीका यह क्या है यह import math अब दोनों दो तरीके हैं कोई भी module import करवाने के अब यह जो module का concept है यह तो हम class 12 में देखने वाले हैं फिलाला math module पर focus करते हैं तो जल्दी से हम कुछ functions के बारे में देख लेते हैं वीडियो अल्री काफी लंबी हो रही है अब मान लेते हैं मेरे पास कोई number है a equals to minus 3.56 ठीक है यह मान लिए मैंने अब मेरे पास जो function है जो कि मैं भी सबसे पहले दो में दिखाने वाला हूँ तो मैं आप पहले print लिखने वाला हूँ और functions जो है वो कुछ चीजे return करती है ठीक है तुम्हें पता होगा तो उन values को return करती है जो हमें उनसे चाहिए तो यहाँ पर मैं अब math module का use करके उस function को call करने वाला हूँ तो वो हम कैसे करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर import math से math को import करवाया तो हम अब यहाँ पर यह लिखेंगे math ठीक है यह function है और उसके बाद फिर parenthesis तो यह seal function है तो अभी मैंने यहाँ पर लिख दिया minus 3.56 ठीक है और इसको मैं math.cl function के अंदर डाल रहाँ तो math.cl function क्या करेगा तो क्योंकि एक negative number है तो minus 3 क्या होगा इससे बढ़ा होगा minus 2 उससे बढ़ा होगा फिर minus 1 सबसे बढ़ा होगा ठीक है तो negative में सबसे बढ़ा कौन सा minus 1 होगा तो यह तो तो मैं पता ही होगा तो इस चीज से इस चीज से बड़ी ठीक है seal लिखा हो तो तो याद रखो कि seal मतलब sailing याने कि sailing मतलब बढ़ा ठीक है ऊपर की चीज है तो क्या होता है कि minus 3.56 से बड़ी कौन सी integer है integer देखना हमें ठीक है यह floating point है हमें integer देखना है तो वह होता है minus 3 अगर इसे मैं run करूँ तो यह पर तुम देख सकते हो minus 3 आ रहा है अगर मैं आप पर इसे हटा कर अभी run करूँ यानि कि इससे बड़ी कौन सी चीज होगी तो वह for मुझे return करके देखा ठीक है तो यहापर त आसान तरीके से किसी भी number का square root निकाल सकता हूँ इसका square root निकालने जाओं तो यह आएगा काफी चोटा number है कोई बात नहीं अब मेरे पास है e xp ठीक है यहापर मैं अगर इसे हटा के e xp कर दूँ तो वो मुझे e की power में यह डाल के देगा ठीक है तो अगर मैं इसे run करूँ तो तुम calculate कर सकते हो कोई calculator ले लो scientific calculator ठीक है तो उसमें तुम्हें पता सिल जागा कि e की value अगर तुम्हें यह डाल लो तो मैंने आपर Fabs लिख दिया Fabs function क्या करता है वो मुझे absolute value देता है ठीक है absolute value भी तुम्हें पढ़ा ही होगा अगर मैं आपर minus डाल दू तो मुझे यही चीज़ मिल जाएगी लेकिन अगर मैं minus भी हड़ा दू तो भी मुझे यही चीज़ मिल जाएगी मतलब तुम अगर उसम इसको positive करके इसने तुम्हें दे दिया अगर यह positive भी होता तब भी मैंसे अगर run करता तो भी मुझे यह positive value दे देता ठीक है आगया आगे बढ़ते हैं अब यह मेरे बास floor ठीक है तो आपर मैं इसे Fabs को अटाके मैंने आपर इसे floor कर दिया अब तो floor क्या करता है तो तुम इ दे कर लोग के बताता है ceiling वाला function यह क्या करता है इससे एक बड़ी value देता है ceiling मतलब बड़ी ठीक है उसी दरह से it floor तो floor क्या करेगा तो मैं देख सकत है हैं त्री ऑगया है अब यहां पर log नाम का एक function आता है, logarithm chapter अगर तुमने पढ़ा हो तो समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो log क्या करता है, दो arguments देता है, याने कि हम इसके bracket के अंदर, यहां पर दो values पास करवा सकते हैं, तो मान लेते हैं, एक value मैंने a पास करवा दिया, और दूसरी value मैंने 5 पास यहां पर अगर मैं log 10 लिख दूँ, और उसके बाद किसी number को पास करवा हूँ, ठीक है, तो log वाला ही जो था, वो ही बस दो arguments लेता है, बाकी एक power function भी है, वो भी दो arguments लेता है, किलाल में इसे run करके दिखाता हूँ, यह run कर रहा है, इसके बाद आता है power function, math.pow, ठीक है, power function क और तुम्हें यहां पर क्या करना है, base और exponent देना है, कि क्या, यानि कि इस चीजके power में क्या चाहिए तुम्हें, इसका अगर चाहिए होगा, तो यह मुझे square करके देगा, Q करना चाहिए हो, तो थ्री लिखंगा, तुम्हें दीपावर 4 चाहिए, तो मैं इसके जगवा पर sign देखो तो यहाँ पर math.sign जो है इसके अंदर एक value आएगी तो यह क्या देगी मुझे किसी भी एक number का sign value निकाल के देगी ठीक है तो यहाँ पर यह आ रहा है कोई बात नहीं समझ नहीं आ रहा है लेकिन क्या होगा अगर मैं यहाँ पर 180 दूँ तो sign 90 देते हैं तो sign 90 तुम सबको पता है कि 1 होता है तो क्या यह 1 आएगा नहीं यह 1 नहीं आएगा क्यों नहीं आ रहा है क्योंकि मुझे यह 90 नहीं चाहिए यह sign 90 जो sign जो चीज है वो radian में values लेगा अगर तुम्हें math लिया होगा 3.14 divided by 2 यह कर देता हूँ मैं इसे अगर मैं इसे अभी run करूँ तो यह approximately 1 आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि मैंने यह आपर directly pi नहीं लिखाया अब pi कैसे लिखते हैं तो pi लिखने का एक तरीका कौन सा है वो math.pi लिख सकते हैं हम यहाँ पर इस तरह से हम किसी constant को लिख सकते हैं हाँ पर math.pi यह लिखेंगे तो यह समझ जाएगा कि यह pi को बोल रहा है अब यहाँ पर यह pi by 2 यानिकी 90 हो गया अगर मैं इसे degrees में convert करूँ देखो जब तुम अगर पता ना हो तो मैं बता दूँ सकते हो तो यहाँ पर math.sine का function है यह radian में values लेता है और अगर math.pi यहनिकी pi by 2 अगर मैं करूँ तो मुझे अब यहाँ पर 1 मिल रहा है ठीक है तो अभी मैं इसे हटा देता हूं similarly cos का भी है sin को हटा के अगर मैं cos लिख दूँ तो cos की value मिल जाएगी मुझे उसी तरह से tan भी है तो अभी मेरे पास और functions है कौन कौन से functions है degree और radian के लिए function है तो अभी अगर मैंने degree लिख दिया ठीक है और degree में मैं a डाल रहा हूं तो degrees है ठीक है तो यहाँ पर a में जो भी हम चीजे डालेंगे वो radian में डालेंगे और वो इस चीज को degrees में convert करके जाएगा ठीक है dot degree लिखा है मैंने यानि कि मुझे degree में output चाहिए तो मुझे अगर degree में output चाहिए तो यहाँ पर मैं radian में कुछ लिख देता हूँ एक radian यहाँ पर मैंने लिख दिया ठीक है एक radian अगर मैं इसे विरन करूँ तो यह value होती है match वालों को बता होगा similarly अगर मैं इस चीज को हटा के यहाँ पर radian कर दूँ radians sorry इसे में radian करूँ तो यह आ रहा है ठीक है कोई बात नहीं तुम इतने सारे functions होते है math module के अब हम आगे बढ़ते हैं अब हमारे पास जो module है वो random module है random module का क्या काम होता है यह मुझे basically random चीजे generate करके देता है अगर मैंने कोई एक number है मेरे पास कोई set of numbers है तो उसमें मैं बोलू तो वो मुझे एक random number चिनके देगा यह कहा काम आता है यह game development है बहुत जादा काम आता है क्योंकि कभी भी तुम्हें random चीजे दिखरी होती है तो इस module का बहुत जादा काम आता है random module का तो यहाँ पर मैं पहले random module को इंपोर्ट करवाऊंगा ठीक है अब random module में सिर्फ तुम्हें तीन functions पढ़ने हैं कौन-कौन से random function, randint function और फिर rand range function ठीक है तो अगर मैं फिर तुम्हें बताऊं कि यहाँ पर चलो मैं इसको उटा देता हूँ सबसे पहले किसी भी method को यूज करने के लिए किसी भी module से क्या लिखना होता तुम्हें random.radians ठीक है यहाँ पर rand function तो कोई function है नहीं random में अब मैं इसे run करता हूँ। तो इसने क्या किया मुझे तो इसने क्या किया है , यहाँ पर इसका कोई काम नहीं नहीं है ठीक है यहहाँ भूबशल दे सकता है 0 से लेकर 1 तक कोई वैJE सकता है लेकिन 1 नहीं दे सकता ठीक है तो यह काम मैं random का अब मैं क्या करता हूँ दूसरे function पर आता हूँ दूसरा function कौन सा है randint ठीक है तो randint पर अगर हम लोग देखें तो randint क्या करता है यह मुझे integer values देता है तो अगर मैं बात करूँ 1 से लेकर 10 तक की मुझे values रही है तो मैंने 2 values यहां पर दे दी ठीक है अब 2 values मैंने आ पर दी तो मुझे एक क्या return करके दे रहा है यह मुझे 7 return करके दे रहा है यानि यह random ली इसने उठा लिया फिर से run करते हैं इस बार कोई अलग value आ गई फिर run करते हैं 10 आ गया तो यहां पर तुम देख सकते हो इसमें last value भी included है ठीक है अगर तुम सिर्फ random function की बात करो तो वो 0 से लेकर 1 तक में से चीज़े उठा कर दे रहा था कोई भी decimal values भी आ रही थी उसमें लेकिन उसमें one included नहीं था यहां पर तुम देख सकते हो या पर मैं नहीं कर दिया था तो यहां पर मैंने या यहां कर दिया कोई वैलिू डाले यह दिया 5 तो मुझे जीरो यह मुझे जिरो लेकर युदे लू से लेकर फ्यलीता गएक निकाल कर देगा तो जोकर इसमें is five included होगा अगर मैं इसे run करूँ अगर मैं इसे multiple times run करगे देखो तो यहापर तुम देख रहे हो कि 5 तो आई नहीं रहा 5 तो नहीं आ रहा यानि कि इसमें जो last का जो है वो include नहीं हो रहा last का सिर्फ किसमें include हो रहा था सिर्फ rand int में include हो रहा था उसके बाद फिर किसी में नहीं होने वाला नहीं वो random function में use होने वाला यानि कि one उसमें include नहीं हो रहा और rand int में अगर तुम बात करो तो उसमें last वाला use हो रहा था और rand range में जो है वो last यानि कि upper limit जो है वो include नहीं होती तो यह इस तरह से काम करता है अगर मैं सिर्फ एक input इसमें दू और अगर मैं इसमें 2 input दू तो यह अब क्या करेगा यह मुझे 5 से लेकर 10 तक के बीच में निकल के देगा तो यहाँ पर 10 आने वाला नहीं है तो यहाँ पर मैं generate करते जारा हूँ नय नय नंबर्स यहाँ पर मैं generate करते जारा हूँ तो यह मुझे 10 निकल के नहीं दे रहा तो अब बात करते हैं अगर मैं 3 arguments दू तो क्या होगा तो यहाँ पर 3 arguments कब दी जाती हैं जब हम step values में काम कर रहे होते हैं यानि कि अगर यह पहले check कर यह फिर 5 प्लस टू क्या होता है 6? 7 तो 7 सोच सकता है 7 प्लस 2 क्या होगा 8? 9 9 सोच सकता है और 10 का तो यह सोचने भी नहीं वाला ठेक है यानि कि 2 के step में आगे बढ़ेंगी चीजे ठेक है 5 प्लस 2 यानि 7 आएगा फिर बात में 7 प्लस 2 यानि क्या आएगा 9 आएगा यानि कौन-कौन सी चीज़े बन रही है 5, 7 और 9 इन चीज़ों में ही आएगी values ठीक है यानि 2 क्या होगी step value 2 के जगा हम 3 डाल देते तो वो 3 की values में आगे बढ़ती फिलाल हम देख लेते कि क्या 5, 7 और 9 में ही चीज़े आ रही है देखो 9 आया 7 आया 7 आया 5 आया ठीक है तो देख सकते हो इन चीज़ों में ही values आ रही है और ये randomly generate हो रही है तो यह था काम rand range का अब हमारे पास जो module है वो है statistics module तो statistics module के लिए हम यहाँ पर statistics को import करवा लेते हैं और यहाँ पर मैंने इस function को मैं हटा देता हूँ यहाँ पर से ठीक है और क्यूंकि हर बार मुझे जब भी मुझे कोई function यूज़ करना पड़े तो यहाँ पर देखो statistics.function का नाम और फिर यह यह ना लिखना पड़े तो उसके जगह मैं क्या करता हूँ as का यूज़ करता हूँ ठीक है as और उसके बाद w यहाँ पर मैंने w लिख दिया तो अब मैं क्या कर सकता हूँ जहाँ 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 इस statistics use होगा उसके जगह पर मैं हटाके सिर्फ w लिख सकता हूँ और इस w को हम क्या कहते हैं alias name ठीक है जब भी किसी बड़े नाम को या तो बड़े function का नाम हो या फिर वो बड़े module का नाम हो बहुत ज़्यादा बड़ा नाम हो तो उसको तुम change करके छोटा नाम कर रहे हो ठीक है तो उससे हम कहते है alias name ठीक है alias तो यह नाम कहते हैं हम इसे तो इस तरह से मैं simply use कर सकता हूँ इसे पहले module का नाम या फिर alias name अगर तुमने दिया है तो उसके बड़ डॉट और उसके बड़ फ़र function का नाम और उसके अंदर कुछ arguments होंगे तो वो तुम डाल सकते हो तो यह इस तरह से डालते हैं किसी module का use कर ठीक है डाएक है डारेक्ट वन नहीं डालेंगे हम कर यह sequence बना लेंके पहले माल लेते हैं मैंने वन डाल दिया ह talkinon Circle टिक है oh तो यह एक sequence बन गया और मैं इस sequence को इसके अंदर डाल देता हूँ ठीक है और मैं क्या निकालना चाह रहा हूँ मैं mean निकालना चाह रहा हूँ तो यह मुझे mean निकाल के देगा इस तरह से mean का formula सबको पता ही होगा median का भी पता होगा नहीं पता होगा तो research कर लिना थोड़ा ठीक है mean उसके बाद फिर अगर मुझे median चाहिए होगा तो मैं आपर median लिख दूँगा और अगर मुझे mode चाहिए होगा तो यहापर मैं mode लिख दूँगा बस इस तरह से मेरा काम चल जाएगा अगर मैं इस sequence में इसको हटाकर मैं parenthesis लगा के एक टपल बना दूँगा अगर मैं आपर इस एक टपल बना दूँगा तो भी कोई problem नहीं आने वाला क्योंकि यह भी एक sequence ही है या फिर तुम एक काम कर सकते हो कि तुम इस sequence को directly यहाँ पर डाल दो एक जगह पे इस तरह से तो errors क्या होते हैं, errors तुम सब को पता होगा क्या होते हैं, हमने कोई program लिखा उसमें बीच में कोई गलती आ गई, तो उसे हम error कह सकते हैं या फिर कोई bug कह सकते हैं, ठीक है, ऐसी चीज, ऐसी कोई गलती जो हमारे program को run करने से prevent कर रही है, मतलब कि वो successfully compile नहीं हो पा रहा है, तो उसे हम क्याते हैं, एक bug या फिर कोई एक error कहते हैं, ठीक है, अब errors के भी type होते हैं, अब यह वो type नहीं है, जो तुम खुज से program लिखते हुए करते हो, ठीक है, अब हम error के categories को देखते हैं, ठीक है, तो error के categories होते हैं, तो कुछ categories यहांँ पर लिखे हुए है, compile time errors, compile type errors, जो तुम लिखते वक्त जो गलतियां करते हो, ठीक है, तुमें लिखना नहीं आता, तुम अजीब तरह से लिखते हो, तुमने कोई bracket ही दूर दर कर दिया, तो ये सारी चीज़ों जो है, वो क्या होती है, compile time errors, ठीक है, जब तुम लिखने में गलतियां कर रहे हो, इसमें क्या होता नहीं है, तो ये तो गलति कर रहे हो तुम, तो मैं इसे हटा देता हूँ, और एक काम करता हूँ, यहाँ पर dot के जगा, तुमने comma डाल दिया, ठीक है, साथी, comma डाल दिया, ठीक है, तो ये जो छोटी-छोटी गलतियां, इनम कहते है, syntax errors, जब तुम अपने syntax में गलतिय कर रहे हो, तो वो बन गई semantic error, जैसे तुम बोलोगे कि गुपता जी बुक को पढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब बनता है, लेकिन अगर तुम बोलोगे कि बुक जो है, वो गुपता जी को पढ़ रहा है, तो ये गलत हो गया, ठीक है, simply अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, print और इसके अंदर में लिख दूँ, hello, ठीक है, तो ये मुझे simply hello print करके देखा, लेकिन मगर hello के अंदर, मैं यहाँ पर print लिख रहा हूँ, तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, ये बगवास कर रहा हूँ मैं, ठीक है, python का interpreter यहाँ पर मुझे गालिया देना चाह रहा था, लेकिन म तो यहाँ मैं से हटा देता हूँ, तो अब तुम समझ गए हो कि semantic errors क्या होता है, मतलब नहीं बनाना, syntax मतलब, तुमने syntax में लिखने में कुछ गल्तियां की है, और semantic मतलब की तुम कुछ ऐसा लिख रहे हो, जिसका की मतलब नहीं बन रहा है, बले कि वो valid है, ठीक है, syntax में को प्रोग्राम लिखा हुआ है, तो बीच में अगर उसने कोई एक ऐसी line लिख दिया है, जो कि उसके program को successfully नहीं execute कर पा रही है, ठीक है, तो यह होगा है तुम्हारा logical error, मतलब कि जो तुम्हारा fruitful output है, जो तुम जिस तरह का desired output है, तुम्हारा जो output तुम चा रहे हो, वो तुम मैं नहीं मिल रहा है, कुछ अलगी मिल रहा है तुम्हें, ठीक है, या फिर कुछ error मिल जा रहा है, तो यह होता है logical error, ठीक है, अब यह लिखने का तरीका नहीं है, ठीक है, और नहीं कोई ऐसी चीज़ है, जो मतलब ना बना रही हो, जैसे कि मानलो, मैंने यहाप पर print कर वा तो फिर यह print क्या करेगा, ठीक है, तो यह होता है तुम्हारा logical error, अब आते हम runtime errors के बारे में, तो देखो अब runtime errors का क्या मतलब होता है, runtime errors ऐसे errors होते हैं, जिन में तुम्हारी कोई गलती नहीं है, या फिर तुम्हारी गलती है भी indirectly, ठीक है, अब वो तुम्हारे program में लिख इतने सारे factors है, देखो वो हो सकता है, ठीक है, तुम्हारी भी गलती हो सकती है, लेकिन ज्यादा तर तुम्हारी गलती नहीं हो, उसे हम कहते है runtime error, ठीक है, तो अब देखो क्या होता है, प्रोग्राम के execution में जब कोई दिक्कत आ है, वो किस तरह से आ सकती है, तो runtime error में क्या आते हैं, mostly हम exceptions को deal करते हैं, अब exceptional handling जो है, exception handling, ये एक अलग field है, मतलब तुम इसे भी देख सकते हो, जदा कोई difficult नहीं है, लेकिन वो out of the syllabus है, तुम पढ़ सकते हो, तुम चाहते हो, तो exceptional handling में हम क्या करते हैं, पहले हम जाते हैं, exceptions क्या होते हैं, और errors क्या होते हैं, जैसे ATM का example लेते हैं आपर, तुम ATM में जा रहे हो, पैसे निकालने के लिए, तुमने वहाँ पर account number डाला, ठीक है, माल लो कि तुमने गलत account number डाला, तो फिर वो गलत बताएगा, कि भाई, ये गलत account number है, ठीक है, लेकिन, अगर वही तुम अकाउंट number तुमने सही डाला, और अगर bank balance ही तुम्हारे पास नहीं है, ठीक है, अगर तुम्हारे पास bank balance है दो पैसे, तुम और तुम दो कड़ोर वहाँ से निकालना चाहरे हो, तो वो कैसे निकाल के देगा, तो यहाँ पर ही एक exception होगए, ये कोई error नहीं है, ठीक है, तो काफी similar है वो, ठीक है, दोनों errors और exceptions का काफी similar है, लेकिन वो सेम चीज़े हैं नहीं, ठीक है, तो अब हमारे पास कुछ errors है, sorry, अब हमारे पास कुछ exceptions है, जिनके बारे में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ, सबसे पहले है हमारे पास EOF error, ये तुम्हें कब समझ आएगा, कोई बात नहीं मैं तुम्हें बता र error है, यानि कि तुमने याँ पर कुछ end of file है, यानि इसका मतलब, तो कुछ इसमें डाला ही नहीं है, तो फिर तुम आगे कहा जा रहे हो, ठीक है, तुम पहले अभी का जो कहा हम है, वो करके जाओ, अब आता है, I O E Error, ठीक है, sorry, I O Error, यानि input output error, इसका मतलब क्या होता है, जब तुम input function में, या फिर print function में, इन चीज़ों में, कोई एक error आए, मतलब कोई गलती करो, जैसे कि तुम गलती ना करो, किसी और factor पर वो यह हो, dependent हो, जैसे कि अगर तुमने, तुमारे disk फूल हो रही हो, ऐसे अभी होता तो नहीं है, वैसे generally, ठीक है, तो वो I O Error आगया, फिर name error है, name error यह तब आता है, जब तुम कोई एक variable से कुछ काम करवा रहे हो, लेकिन वो variable जो है, वो तुमने initialize किया ही ना हो, ठीक है, जैसे कि अभी हमने, मैंने तुम्हें बताया था, फिर आता है index error, जब भी तुम उल्टा पुल्टा index दाल दो, कुछ गलत index दाल दो, या फिर file मिल नहीं रही है, तो फिर क्या होगा, वो import error आएगा, फिर यहाँ पर आएगा type error, type error तब आ रहा है, जब तुम क्या कर रहे हो, divide कर, माल लो कि तुमने, तुमने, तुमने तुमने, तुमने तुम को तुम divide कर रहे हो, तो यह तो गलत होगे ना, तो इन चीज़ो type का ही data type जो है, particular type का ही variable जो है, वो pass करवा सकते हैं, और तुम उसमें, माल लेते हैं, वो string value लेती है, और string को कुछ भी slicing अगरा करके देती है, ठीक है, और तुम उसमें integer डाल रहे हो, तो फिर यह गलत होगया, तो value error आ वही, फिर यह 0 division error, जब तुम किसी number को divide कर तो 0 से, त 0 division error देगा, ठीक है, फिर आता है overflow error, इस यह क्या होता है, कि जब तुम जो input दे रहे हो, वो उसके limit से बहुत जादा है, ठीक है, तो इन चीजों में overflow error आ जाता है, जैसा कि मैंने तुम तुम की और value के pairs में डालते हो, ठीक है, चीजे, तो तुम अगर indexing कर रहे हो, ठीक है, तो कोई एक key उसमें तुम find करना चाते हो, या फिर कोई key का तुम use कर रहे हो, जो कि key उसमें present है ही नहीं, तो यहाँ पर यह key error आएगा, यहाँ पर name error नहीं, यह key error आएगा, ठीक है, अब आता है हमारे पास last topic जो की है debugging using code tracing, इसका मतलब क्या होता है, debugging, ठीक है, नाम से हमें क्या पढ़ना है, code tracing, code tracing मतलब कि अपने code, अपना जो code है, निकालो उसे, यहाँ पर मैं कोई एक code, महले थे, यह code है, अब यहाँ पर line by line बैट के इसे पढ़ो, ठीक है, अब खुद समझो कि कहाँ पर problem है, उसे सही करो, अब तुम बोले कि ओ, यह तो मुझे पता ही न आ रहा है, और अगर तुम्हें सच में problem हो रही है कि error कहाँ पर आ रहा है, तो ऐसे तो तुम्हारा जो interpreter बता ही देता है कि इस line पर error आ रहा है, उस line पर error आ रहा है, लेकिन कही बार यह चीज़े जो है वो उतनी accurate नहीं होती है, जब तुम बहुत जादा complex programming करो, मतलब अगर तो उसमें error देता ही है, ठीक है, क्योंकि मैंने खुद बना हुआ है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, तो उस time तुम्हें क्या करना है, कि मान लेते हैं, मुझे check करना है कि क्या यहां तक सब ठीक है, तो मैं आप पर क्या करूँगा, print करवा देता हूँ मैं, कुछ बेकार स सब ठीक है, तो मैंने इसे प्रिंट करना है, यहां तक सब ठीक है, तो इस तरह से यह काम करता है, तो co-tracing का मैंने एक तरीका तुम्हें बता दिया, तो यह था पूरा का पूरा chapter, one shot में खतव हो चुका है, यहां पर तुम time देख सकते हो, अब जल्दी वीडियो और अगली चेप्टर की वीडियो भी आ जाएंगे मिलते अगले वीडियो में बाई